सर, आज 24 अगस्त है और 1608 मतलब आज से 413 साल पहले first official British representative landed at Surat. Surat में पहला ब्रिटिश ऑफिशियल प्रतिनिधि लैंड हुआ था। और आज वो दिन है जिस दिन हमारे वीर स्वतंत्र सैनिकों में से एक, यानी शिवराम हरि राजगुरु, इनका जन्मदिन है। उन्हीं ब्रिटिश के खिलाफ जिन्होंने आवाज़ उठाई थी और अपने प्राणों की आहुति दी। तो सबसे पहले मैं इस भारत के वीर सपूत को नमन करता हूँ और आज के मेरे विषय का प्रारंभ करता हूँ। मित्रों, भारत एक अपने आप में एक ज़बरदस्त बात है, मतलब विकास सबसे ऊंचाई पे अगर दुनिया में सबसे पहले गया तो वो भारत में था। और उसका जो कारण था वो था विलेजेस ऑफ़ इंडिया। ऐसा कहते हैं कि भारत गांवों से बना है और जब गाँव विकसित हो गए ना तब देश विकसित होगा। तो एमसीएल विलेज प्रोजेक्ट एमवीपी इस विषय पे आपको प्रॉपर पूर्ण रूप से जानकारी देने के लिए आज के इस वेबिनार का आयोजन किया गया है। और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जब आज का वेबिनार समाप्त हो तो आपके मन में ना कोई शंका रहे, ना कोई प्रश्न रहे और ना कोई भय रहे और आप हमारी ही तरह पूर्ण कॉन्फिडेंस के साथ इस मिशन में जुड़ जाओ। मित्रों, जो हमारे परिवार के लोग आज इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं, चाहे वो हमारे एमपीओ एमबीएस के डायरेक्टर या ओनर हो, चाहे वो हमारे एमवीपी जिन्होंने हमसे ऑलरेडी जुड़ाव कर लिया है वो हो, चाहे हमारे चैनल पार्टनर हो या भविष्य में एमसीएल परिवार से जुड़ने वाले हमारे युवा और हमारे देश के किसान उद्योजक हो, आप सबका पूर्ण एमसीएल परिवार की तरफ़ से मैं आज के इस वेबिनार में हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, जैसे आप सब जानते हो कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी। अगर मनुष्य का पाँच से दस हज़ार साल का इतिहास देखा जाए तो उसमें से नब्बे प्रतिशत समय भारत पूर्ण दुनिया में सबसे विकसित था। अगर यूरोप की बात करें तो जहाँ पे तब उस समय पे जब लोग वहाँ पे जंगलों में रहते थे, तब भारत ने इतना विकास किया था कि जिसके बारे में आज हमें ऐसा लगता है कि वो कहानियाँ है, मगर ऐसा नहीं था मित्रों। भारत ने उतना विकास किया था, उसमें आयुर्वेद था, उसमें एस्ट्रोलॉजी था, उसमें आधुनिक विज्ञान था। हमारे देश में ऐसा कहते हैं कि विमान यानी हवाई जहाज़ बनाने का तंत्र यंत्र ये भी मौजूद था, मगर वो सब हमने खो दिया और इसलिए हमें लगता है कि शायद वो था या कहानियाँ थी। मित्रों, इंडिया की अगर जीडीपी की बात करें, आज हम दुनिया की सिर्फ़ तीन परसेंट दो परसेंट जीडीपी है, मगर एक समय था जब हमारी जीडीपी पूरी दुनिया की 25 से 30 प्रतिशत थी। पूरी दुनिया को 40 से 60 प्रतिशत सामान भारत देता था और ये था भारत का जो वर्तमान आज भले जो भी हो, बट जो भूतकाल था वो बहुत ही समृद्ध था। ओनली व्हाट हैपन्स लास्ट 400 साल में जब ब्रिटिशर भारत आए और ब्रिटिशरों ने भारत में राज किया, उन्होंने क्या किया? उन्होंने भारत में राज किया, जो कुछ यहाँ पे था, चाहे वो धन था, चाहे हमारी उन्नत खेती थी, ये सब उन्होंने उनके देश के यानी ब्रिटेन के विकास के लिए उपयोग किया और यहाँ की सारी व्यवस्थाओं का नाश किया। और इसके कारण धीरे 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 हम नीचे गए और आज की हमारी जो जीडीपी है वो 2.32 परसेंट, मतलब आप सोचो 40 प्रतिशत कहाँ और तीन प्रतिशत दो प्रतिशत कहाँ। तो ये हुआ ब्रिटिश रूल में। मित्रों, what was the reason for prosperity? हम इतने प्रगतिशील क्यों थे? मतलब हम इतने पूरी दुनिया में विश्वगुरु क्यों थे? उसके पीछे का जो कारण था वो था भारत की खेती। भारत अपनी खेती में इतना उन्नत था, इतना विकसित था कि भारत अपनी जरूरत की हर चीज अपने गांवों में ही पैदा करता था और उससे कई अधिक इतना वो पैदा करता था, इतनी उपज लेता था और, और उस उपज को पूरी दुनिया में देता था। तो एग्रीकल्चर वाज द सेक्टर जिसके कारण भारत विश्वगुरु था। मित्रों, आपने बलूतेदार सुना होगा, बारह बलूतेदार। गाँव अपनी हर जरूरत पूरी करता था, एक अलग व्यवस्था थी जिस व्यवस्था को अंग्रेजों ने नेस्तो नाबूद किया। मित्रों, villages were the growth engine. मुझे याद है मित्रों, 2018 में दिवाली का एक सेलिब्रेशन था एमसीएल का। उस सेलिब्रेशन में हमको कुछ ग्रीटिंग्स दिए गए थे। उस ग्रीटिंग पे एक सर के द्वारा लिखा हुआ एक मैसेज था। वो मैसेज था, let's enlighten villages of India with the lamp of, sorry, let's enlighten India with the lamp of MCL village project. मतलब एमसीएल विलेज प्रोजेक्ट वो दिए है कि जो पूरे भारत को जगमगाने वाले हैं। और ये विजन और मिशन आज से नहीं, सर का सालों से क्लियर है। अगर बात करें देश की विकास की, तो हर चीज में, हर हर विषय में हमारे गाँव उन्नत थे, चाहे वो खेती हो, चाहे एनिमल हस्बेंडरी हो, चाहे वो हैंडीक्राफ्ट हो, हमारी कलाएँ हो, शिल्प हो, वास्तु हो, we are at the top. हमारे जैसा ना कोई था और सच कहूं तो आज भी हमारे जैसा कोई नहीं है। और हम क्या करते थे, हम लोग मैक्सिमम एक्सपोर्ट करते थे सारे सामानों का और जहाज के जहाज भर के देश में सोना आता था। What was the commodity? Commodity was gold. हम देते थे सामान और लेते थे सोना। और वो सोने का अगर एक उदाहरण बोलूं तो दक्षिण में एक मंदिर है जिसे हम पद्मनाभ मंदिर कहते हैं। अभी बीच में इसके दो तहखाने खोले गए और उसमें से एक लाख करोड़ से अधिक के मूल्य का सोना मिला और आज भी वहाँ पे एक तहखाना बंद है। ऐसा कहते हैं कि उसमें इतना सोना है कि हम उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते और इसीलिए भारत को सोने की चिड़िया कहते थे और इस सोने की चिड़िया को लूटने अंग्रेज आए थे। मित्रों, MCL is going to make our great nation Sujalam Sufalam nation again. MCL का लक्ष्य क्या है? भारत को सुजलाम सुफलाम बनाना, फिर से विश्व गुरु बनाना, यही एमसीएल का लक्ष्य है। अगर हम एमसीएल की बात करें, about us, Meera clean fuels limited, ये एमसीएल कंपनी का नाम है, मगर ये एमसीएल कंपनी ये आपकी कंपनी है। यू आर द पीपल जो इसके मालिक हो और आप लोगों के लिए कंपनी बनी है। कंपनी का जो रजिस्ट्रेशन एस्टेब्लिशमेंट हुआ वो 9 अगस्त 2012 में हुआ। कंपनी को 10 साल हो चुके हैं। एक करोड़ के ऑथोराइज कैपिटल से 10 करोड़ और आज 100 करोड़ ऑथोराइज शेयर कैपिटल की यह कंपनी है। एक कंपनी को जो मजबूत निर्माण करना चाहिए बेस का, वो निर्माण एमसीएल ने किया। और एमसीएल का लक्ष्य क्या है? एमसीएल का जो लक्ष्य है वो है एनवायरमेंट के लिए काम करना, एनर्जी इंडिपेंडेंस के लिए काम करना और एम्पावरमेंट ऑफ मासेस, मतलब लोगों के भले के लिए काम करना। ये कंपनी अपने आप में एक कंपनी जरूर है, इट्स अ ऑर्गेनाइजेशन, बट इनका जो विजन मिशन है वो बाकी से, बाकी कंपनियों से पूरा अलग है। और हु इज द टीम, क्योंकि कोई भी काम करने में सबसे पहले ये देखा जाता है कि ये करने वाले लोग कौन है। तो आप सब जानते ही हो डॉक्टर श्याम घोलप सर, ये व्यक्ति हमारे मार्गदर्शक है, प्रमुख मार्गदर्शक, फ्रंट से लीड करते हैं। आज इन्होंने अपने जीवन के 23 साल इस विषय को दिए हैं। अगर इनके बारे में बात करें तो एक सामान्य परिवार में इनका जन्म हुआ, मगर असामान्य क्षमताओं के साथ। उन्होंने हमेशा देश के लिए सोचा, लोगों के लिए सोचा। एजुकेशन अगर इनकी बात करें तो महाराष्ट्र में नंबर वन जो मेडिकल कॉलेज मानी जाती है वो केईएम की कॉलेज से इनका एमबीबीएस हुआ। एमडी गायनेक में ये नंबर वन आए और वो कर रहे थे। इनके पास बहुत सरल रास्ता था, स्पेशलाइजेशन करना और एक अच्छी जिंदगी जीना। मगर इनको लगा कि यार अपने लोगों के लिए कुछ करते, अपने देश के लिए कुछ करते, और उन्होंने तब तैयारी शुरू की आईएएस की। और उस समय पे उनका संबंध जुड़ा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर से, और तब से उनके फॉलोअर की तरह, उनके शिष्य की तरह डॉक्टर श्याम घोलप सर काम कर रहे हैं। मित्रों, एक व्यक्ति को जीवन में जो कुछ पाना होता है वो सब उनके पास है, मान सम्मान रुतबा पद सब कुछ है, मगर वो सब बाजू में रख के पिछले दो दशक से अधिक समय से वो व्यक्ति डॉक्टर श्याम सर सिर्फ और सिर्फ देश के भले के लिए काम कर रहे हैं। और आप में से जो अनुभवी लोग हैं वो ये जानते हैं कि जब कोई व्यक्ति अपने जीवन के दो दशक किसी विषय को दे दे तो वो उस विषय का मास्टर बन जाता है। और इसी तरह से बायोफ्यूल इंडस्ट्री का अगर आज कोई पूरे देश में मास्टर है तो वो हमारे डॉक्टर श्याम घोलप सर है। मैं इनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि इनके कारण ये पूरा जो आज हमको मौका मिला है इस इंडस्ट्री में उद्योजक बनने का, वो इनके कारण मिला है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, जहां पे आप हो सर के लिए एक जोरदार तालियां।
सर के साथ कंधे से कंधा मिला के डॉक्टर लवेश जाधव सर, जो उनके बचपन के मित्र है, वो काम कर रहे हैं। सर भी एक एमबीबीएस डॉक्टर है, क्रिटिकल केयर सर्जरी के स्पेशलिस्ट है और वो भी एक वेल एस्टेब्लिश्ड व्यक्ति है। मुंबई में जब सेवन हिल हॉस्पिटल थी में वो थे, तब वहां पे हेड थे और उनके पास भी बहुत बड़ा कैरियर था, आज भी है, मगर वो भी डॉक्टर श्याम सर के साथ कंधे से कंधा मिला के हमारे इस मिशन को पूरा करने के लिए काम कर रहे हैं। और हमारी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, अगर हमारा source of energy, source of planning, source of execution अगर कोई है तो वो है मिस प्राची डोले मैडम। वो एक इंजीनियर है, बिट्स पिलानी जैसे प्रतिष्ठित कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से उन्होंने अपना डिग्री हासिल की है। वो आईआईएम से, सॉरी, वो already Indian Institute of Petroleum से जुड़े हुए रहे हैं और उन्होंने इस विषय को आगे ले जाने में सर का और लवेश सर का पूर्ण रूप से साथ दिया है, क्योंकि ये टीम ऐसी है जो टीम पैसे के लिए नहीं आई है, वो कुछ कर दिखाने के लिए आई है। और इसलिए इन तीनों को मैं बहुत बहुत शुक्रिया कहता हूं, धन्यवाद कहता हूं। और इन तीनों का जो प्रमुख मार्गदर्शक है वो है हमारी मीरा माता। हम इनको माता जी की तरह ही देखते हैं और इनको वंदन करते हैं कि इन्होंने डॉक्टर श्याम सर को जन्म दिया और उनके साथ इतनी जबरदस्त टीम हमको मिली, जिनके कारण आज हम ये करने जा रहे हैं। करंट टीम ऑफ एमसीएल की अगर बात करें तो आप सब एक्चुअली टीम हो, मगर फ्रंटलाइन वॉरियर्स अगर मैं बात करूं जिनके कारण मैं आया, सबसे पहले श्रवण माने सर, ये फोटो में आप देख रहे हो सेंटर में श्याम सर है, प्राची मैम है और लवेश सर है। राइट के बात करूं तो माने सर है, कामरे सर है, सचिन पाइगन सर है, हमारे वैभव चौहान सर है, किशोर राठौड़ सर है, उसके साथ Deshmukh sir, Chhagan Rathod sir, Karjaokar sir, Dharnesh sir, Datir sir. और किला होता है ना, किले की दीवार होती है, तो दीवार की बाहरी दीवार मजबूत होनी चाहिए। तो एक समय एक साइड पे राइट में श्याम शंकर उपाध्याय सर और दूसरी ओर दूसरे कोने में मैं खड़ा हूं। तो ये दीवार इतनी मजबूत है ना, इसको कोई हिला नहीं सकता। और इनके साथ साथ इनकी अपनी टीम, ये वो सुपर हीरो है जिन्होंने संघर्ष के समय में काम किया। आज तो काम करना बहुत आसान है मित्रों, मगर जब इन लोगों ने, हम लोगों ने जब काम किया ना, that was a challenging time. और ए पूरे प्राइम BDA की टीम को मैं बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूं कि हमारे साथ श्याम सर के साथ इन्होंने जो मेहनत की है, जो संघर्ष किया है, इसके फलस्वरूप आज हम यहां तक पहुंचे हैं। मित्रों, एमसीएल का विजन क्या है? Largest economy in the world, biofuel के क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाना, fuel independence for India by 2030, और इसी के साथ साथ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ बायोफ्यूल ये बनाना एमसीएल को, ये एमसीएल का विजन है और एमसीएल इसी के लिए काम कर रही है। अवर मिशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट, पूरा भारत इस तरह से विकसित होना चाहिए कि जो पहले था ना उससे भी ज्यादा ताकतवर और समृद्ध होना चाहिए। ये एमसीएल का जो है वो मिशन है। और ये कैसे होगा? How to make it the way MCL village project. मित्रों, आप सबने डॉक्टर लवेश जाधव सर का एक स्लोगन सुना होगा।
आपको इस देश की मिट्टी का वास्ता है, एमसीएल ही सुजलाम सुफलाम भारत का रास्ता है। ये एक स्लोगन नहीं है मित्रों, ये एक हकीकत है। और जो लोग पिछले छह महीने, एक साल, दो साल से हमसे जुड़े हुए हैं ना, वो लोग इसको अच्छी तरह से समझते हैं। जो नए लोग आज आ रहे हैं या अभी आ रहे हैं, ये लोग भी आने वाले तीन चार महीने में इस चीज को समझने लगेंगे। और इसमें जो प्रमुख होगा वो होगा एमसीएल विलेज प्रोजेक्ट, क्योंकि भारत गांवों से बनता है और भारत गांवों में बसता है। तो गांव, village is, is are the basic unit. जब तक उसका विकास नहीं होगा तब तक देश का विकास नहीं हो सकता। MCL village project, a project for economic development of villages. मित्रों, आज भी देश में ऐसे कई गांव हैं जहां पे विकास नहीं हुआ है, जहां पे इनकम इतनी कम है कि शायद उनको दो समय का भरपेट भोजन भी नहीं मिलता है। सबसे पहला अगर कुछ करना है हमको तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ विलेजेस करना है। जब इकोनॉमिकली डेवलप होगा विलेज तो सोशली भी डेवलप होगा और हर तरह से उसका विकास होगा। तो एमसीएल विलेज प्रोजेक्ट में सबसे पहले जो हमको अचीव करना है वो है economical development of villages. Vision of MVP, MVP MCL village project का विजन क्या है? आप में से बहुत लोगों को लगता है कि बिजनेस करना, पैसे कमाना, यही एमवीपी का विजन है। यस सर, ये पार्शियल सच है, मतलब ये हमारा बाई प्रोडक्ट है। एमसीएल का एमवीपी विजन क्या है? To make every village a Sujalam Sufalam village. Sujalam Sufalam ये शब्द में सब आ जाता है। एक विलेज कैसा होना चाहिए ना, वो आप जो कल्पना कर सकते हो ना, वो सारा होना चाहिए। ये एमसीएल का विजन है। मिशन क्या है? उस गांव का पूर्ण विकास, उस गांव के चाहे वो जमीन हो, चाहे पानी हो, चाहे लोग हो, इन सब का मैक्सिमम विकास करना और इस विकास के द्वारा देश का विकास करना और फिर से विश्वगुरु बनना। मित्रों, code of conduct, innovation, environmentalism and patriotism. मित्रों, आप सब जानते हो कि भारत में प्राचीन काल में शिक्षण पद्धति बहुत उन्नत थी। ये उसी का एक फोटो है और यहाँ पे हमने कई इनोवेशन किए। ऐसे इनोवेशन की अगर बात करने बैठूं तो एक दिन भी कम पड़ेगा। जैसे आज हम सर्जरी की बात करते हैं, doctor Lavesh sir, doctor Sham sir, doctor से, मगर सर्जरी की एक्चुअल शुरुआत विश्व में कहीं हुई तो भारत में हुई। अगर आप गूगल करोगे सुश्रुत संहिता तो आपको पता चलेगा कि ऋषि सुश्रुत वो थे जिन्होंने इसकी न सिर्फ शुरुआत की मगर उसका प्रॉपर पुस्तक बना के हमको दिया। तो इनोवेशन की जननी अगर कोई है ना तो हमारा भारत है। एनवायरमेंट की तरफ अगर किसी ने सचमुच काम किया, हमारे प्राचीन, हमारे पूर्वज इतने ज्ञानी थे, उनको पता था कि अगर हम ऐसा विकास करेंगे जो पर्यावरण के अनुकूल नहीं होगा तो ये बहुत घातक होगा, और इसलिए उन्होंने हर चीज को ऐसे बनाया कि वो पर्यावरण के अनुकूल थी। और पेट्रोटिज्म मतलब देशभक्ति। मित्रों, कॉमन आदमी के लिए देशभक्ति क्या है? पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी को झंडा फहराना। मगर हमारे परिवार में सैनिक है, ऐसे लोग हैं जो बॉर्डर पे खड़े रहते हैं और वहाँ पे ये नहीं होता कि अगर हो गया तो हो गया, चल गया तो चल गया, वहाँ पे युद्ध होता है और युद्ध में या तो वो जीत के आते हैं या शहीद होके आते हैं। और ये होती है देशभक्ति। देशभक्ति ये कोई विचार नहीं है, ये एक जज्बा होता है। और जिन लोगों के अंदर देशभक्ति होती है ना, वो लोग एमसीएल के आज हिस्सा है, क्योंकि एमसीएल अपने देश के लिए है। तो पेट्रोटिज्म, देशभक्ति हमारे रगों में भर भर के भरी है। ऑब्जेक्टिव ऑफ एमवीपी, एमवीपी का ऑब्जेक्टिव क्या है? तो सबसे पहला एमवीपी ये हर गाँव के लिए, हर ग्राम पंचायत के लिए है। तो हर गाँव के हर व्यक्ति का जो हमसे जुड़े उन सबका आठ से दस हजार का हर महीने का इनकम बढ़ाना। आज वो जो काम कर रहे हैं, आज वो जो कमा रहे हैं, उसको बढ़ा के आठ से दस हजार रुपये और इनकम उनके परिवार में, उनके घर में देना, ये हमारा पहला लक्ष्य है। दूसरा क्या है? टू जनरेट एम्प्लॉयमेंट। मित्रों, एमवीपी के कारण हर गाँव में शुरू में दस से लेके सौ लोगों को तो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। जैसे हम कहते हैं कि पांच सौ से ढाई हजार लोगों को तालुका में एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दस पंद्रह हजार को मिलेगा। मगर मैं जिस लेवल पे आज एमसीएल को समझता हूं, मैं आपको बताता हूं कि ये एम्प्लॉयमेंट करोड़ों में होगा पूरे देश में, इतना होगा जिसकी हमको जरूरत है। तो हमारे हर युवा को रोजगार मिले, ये हमारा लक्ष्य है। To develop agriculture to the fullest of its capacity. Agriculture is the crush. ये वो चीज है ना जो देश को फिर से उन्नत बना सकती है। और एग्रीकल्चर को एकदम जबरदस्त कैपेसिटी पे बढ़ाना, उसका विकास करना, ये हमारा लक्ष्य है। मित्रों, आज भारत में एनिमल हस्बेंडरी चल रही है, बहुत जगह पे है, उसको विकसित करना, उसको डेवलप करना, गांव-गांव में उसके लिए जो आवश्यक वस्तु है वो करना। To develop and support local handicraft. मित्रों, भारत में कला भर भर के भरी है, हर प्रदेश की, हर जिले की अपनी एक अलग पहचान है। जैसे मैं सावंतवाड़ी की अगर बात करूँ, वहाँ पे पहले लकड़ों के खिलौने, लकड़ी के खिलौने बनते थे। आज हम चाइना के केमिकल वाले खिलौने हमारे बच्चे के हाथ में दे रहे हैं। क्यों नहीं हम इन खिलौनों को मार्केट दे सकते? क्यों नहीं हम इसको पूरा इंटरनेशनल मार्केट दे सकते? मैंने एक विचार रखा है मेरी सावंतवाड़ी और दोडामार्ग टीम के साथ कि एक खिलौना पापा खेले, बेटा खेले और पोता खेले, मतलब ऐसा खिलौना कि जो उनके साथ जीवन का हिस्सा बन जाए। अगर आप पुराने लोगों से बात करोगे तो उनके परिवार में एक ऐसा खिलौना होता था जो वो बचपन से लेके जब तक वो पचास साठ सत्तर साल के भी हो जाए ना, तभी भी वो खिलौना घर में होता था। तो ये इंडिया का एसेट है, ये हमारा हैंडीक्राफ्ट है, इसको प्रॉपर मार्केट देना ये हमारा काम है।
To make villages self sufficient in water. दोस्तों, मैं आपको एक सिंपल सा उदाहरण देता हूं। मेरा कंस्ट्रक्शन का काम रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट करजत तालुका में चलता है। बारिश इतनी होती है वहां पे कि आप सोच नहीं सकते। अगर हम चाहे तो पूरे मुंबई को पानी दे सकते हैं उससे, मगर बारिश के बाद, दिवाली के बाद पीने के पानी के भी इश्यू होते हैं। तो ऐसा क्यों है? Why we are not working properly? तो हर गांव को पानी के लिए निर्भर नहीं रहना पड़े किसी पे, आत्मनिर्भर बनाना, ये काम हमको करना है। To make villages hundred percent organic, organic food में जाना और इसके लिए जो चाहिए वो करना। To make villages hundred percent carbon neutral. मित्रों, कार्बन मतलब क्या? प्रदूषण, जो धुआं या जो गाड़ियों में से जो धुआं निकलता है, फैक्ट्रियों में से जो प्रदूषण निकलता है, कचरा जलाने से जो धुआं निकलता है, ये कार्बन। तो इस कार्बन को हम कार्बन न्यूट्रल करेंगे। सच कहूं ना तो डॉक्टर श्याम सर कहते हैं हम कार्बन न्यूट्रल नहीं करेंगे, हम तो कार्बन नेगेटिव करेंगे। और कैसे करेंगे? तो फॉसिल फ्यूल को क्लीन बायोफ्यूल से रिप्लेस करके करेंगे। अगर विलेजेस की बात करें तो आज ये फोटो देखो आप, ये तीन बच्चियां चल रही है, रोड कितना क्लीन है, कितना सुंदर दिख रहा है, आंखों को एक अलग आनंद ऊर्जा मिलती है। इस तरह के हमारे गांव होने चाहिए। और कुछ गांव है भी, कुछ गांव ऐसा काम कर रहे हैं, मगर ये हर गांव में क्यों ना हो। तो जीरो वेस्ट, गांव को जीरो वेस्ट बनाना और वेस्ट से बेस्ट बनाना, ये एमसीएल का मिशन है। To maximise use of eco friendly product, replace all petrochemical product. Petrochemical product से बहुत कुछ बन रहा है, उसको रिप्लेस करके इको फ्रेंडली प्रोडक्ट की तरफ जाना। To develop and support local innovation. मित्रों, इसमें एक आप एक महिला का फोटो देख रहे हो, एक हाथ में उसके घड़ा है और दूसरे हाथ में एक रोलर जैसा कुछ है। और ये रोलर नहीं, ये एक पानी का टैंक है। अगर इसको सिर पे उठा के ले जाना होता तो कितना कठिन होता, मगर इसको एक अलग इनोवेशन की तरह देखा गया तो ये कितना आसान हो गया, सिर्फ धक्का ही तो मारना है। मित्रों, अगर इनोवेशन की बात करें ना तो नासा सेवेंटी परसेंट साइंटिस्ट भारतीय है, पेप्सी के सीईओ, गूगल के सीईओ, अनेक कंपनियों को है ना भारतीय ब्रेन चला रहे हैं। तो ये इनोवेशन तो हमारी रग रग में बसा है। इस इनोवेशन को लोकल लेवल पे प्रमोट करना, क्योंकि उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, ये देना ये एमसीएल का काम है, उसको एमसीएल तक लाना ये एमवीपी का काम है। To help improve sanitation of village. मित्रों, कुछ समय पहले तक भारत के हर गांव में सैनिटाइजेशन, शौचालयों की व्यवस्था नहीं थी, सरकार ने स्कीम चलाई, फिर भी आज हो सकता है कहीं ना हो, ये व्यवस्था घर घर में क्यों ना हो, ये हमें करना है। To take care of our water bodies. भारतीय लोग नदी को कहते हैं नदी हमारी माता है, मगर मुझे बताओ दोस्तों, हम सारा कचरा कहाँ डालते हैं? नदी में ना। क्या हमको अधिकार है इसको माता कहने का? अपने दिल से पूछो।
नदी हमारी माता है, मगर हमारा सारा कचरा उन नदियों में जाता है, प्रदूषित केमिकल, और वही पानी फिर जमीन में जाता है, जमीन में से हमारे बोर में, डैम में, और वही पानी हम पीते हैं। कैसे होगा ये? हमको इसको बदलना होगा यार, कुछ करना होगा। To prevent and take care of local ecosystem, पूरे पर्यावरण की रक्षा करना, उसको फिर से बढ़ाना, बसाना, क्योंकि नाश कर दिया है हमने। ये काम हमको करना है। तो ये काम भी एमसीएल का तो है ही, मगर उस गांव के लिए, उस ग्राम पंचायत के लिए वो किसके माध्यम से होगा? एमवीपी के माध्यम से होगा। Understand the business model. मैंने आपको बेसिक्स बताया कि एमसीएल क्या-क्या करने जा रहा है पर्यावरण के लिए, लोगों के लिए। अब हमारे बिजनेस मॉडल को समझते हैं मित्रों। Business sector of MCL, MCL किस किस इंडस्ट्री में जाएंगे, एमसीएल का बिजनेस सेक्टर क्या होगा, बायोफ्यूल होगा कि क्या होगा? तो सबसे पहला सेक्टर होगा रिन्यूएबल ऑयल एंड गैस, यानी बायोफ्यूल। मित्रों, अगर बायोफ्यूल इंडस्ट्री की बात करो तो आप गूगल कर लेना कि आपको पता चलेगा ये इंडस्ट्री कितनी बड़ी है। भारत आठ लाख करोड़ का ईंधन आयात करता है और चार लाख करोड़ की एनर्जी नीड्स आयात करता है, मतलब बारह लाख करोड़ हमारे मेहनत के चले जाते हैं विदेशों में ऑयल एंड गैस लाने के लिए। तो ये हमारा पहला बिजनेस सेक्टर है। सेकेंड बिजनेस सेक्टर है हमारा ऑर्गेनिक फार्मिंग एंड प्रोडक्ट। मित्रों, organic farming is the need of time, और ये हमारा सेकेंड बिजनेस सेक्टर है। ये अपने आप में एक इंडस्ट्री है, बायोफ्यूल भी अपने आप में इंडस्ट्री है। तीसरा है MCL eco friendly product, to replace all petroleum products to eco friendly natural product. ये भी अपने आप में एक पूरा का पूरा सेक्टर है। Gram panchayat is basic unit of rural India. अगर भारत की बात करें तो जैसे मैंने पहले भी बताया, भारत गांवों में बसता है, तो भारत के जो बेसिक यूनिट है ना, वो ग्राम पंचायत है। जब तक एक एक गांवों का विकास नहीं होगा ना, तब तक भारत का विकास हो ही नहीं सकता। और इसलिए gram panchayat is basic unit of rural India and MCL gram panchayat is basic unit of business. MCL का बिजनेस कहां से होगा? एमसीएल का बिजनेस भी आप लोगों के वहां से, यानी आपके गांवों से होगा। जब वहां से होगा तभी तो बाहर जाएगा, तभी तो उसको हम पूरे देश में, पूरी दुनिया में दे सकते हैं। So gram panchayat is basic unit of business for MCL. MVP is project design and dedicated for gram panchayat. इस प्रोजेक्ट को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये उस गांव के लिए और उस ग्राम पंचायत के लिए पूर्ण रूप से काम करेगा। अगर हम MVP shall provide all the business activities at gram panchayat level, मतलब जो जो हम कर सकते हैं ना मित्रों, वो सब करेंगे। क्यों ना करें? अगर हमारे किसानों के लिए, हमारे देश के लोगों के लिए, हमारे युवाओं के लिए हम अगर अनेक प्रकार के बिजनेस कर सकते हैं, हमारे पास इतनी क्षमता है, हमारे पास इतना पोटेंशियल है, तो हम क्यों नहीं करेंगे? हम जरूर करेंगे और वो हर गांव में करेंगे। MVP shall work as per need of village. मित्रों, भारत ये बहुत विविधता का देश है। कहीं पे बहुत सारे पहाड़ है, कहीं पे दलदल है, कहीं पे रेगिस्तान है, कहीं पे मैदान है। भारत का पूरी व्यवस्था ही अलग है, तो हर गांव की चीज रिक्वायरमेंट भी तो अलग होगी। क्या एक ही चीज, एक ही विषय सारे जगह के गांवों को लग जाएगा? Not possible. Basic will be same. गांवों का विकास करना है, गांवों को इकोनॉमिकली डेवलप करना है, सोशली डेवलप करना है, सारी सुविधाएं देनी है, बट उस गांव की जरूरत क्या है, उस जरूरत के हिसाब से हम उन गांवों में काम करेंगे। MCL shall create infrastructure, invest in project require for village through MVP. MVP के माध्यम से उस गांव के विकास के लिए और उस गांव के एग्रीकल्चर सेक्टर के विकास के लिए एमसीएल इन्वेस्टमेंट करेगा। फंक्शन और वर्किंग ऑफ एमवीपी। अब ये समझते हैं कि एमवीपी का फंक्शनिंग कैसे होगा, मतलब कैसे उसकी व्यवस्थाएं चलेगी और वर्किंग कैसे होगा। तो सबसे पहला एमवीपी के माध्यम से उस गांव में बायोमास फार्मिंग को प्रोत्साहित किया जाएगा। बायोमास यानी सिर्फ नेपियर ग्रास नहीं है। अगर कहीं रेगिस्तान है जहां पे पानी इतना नहीं है तो वहां पे अलग बायोमास हो सकता है, कहीं पे दलदल है वहां पे एल्गे हो सकता है। बायोमास के अनेक प्रकार है। अभी तक आप सिर्फ नेपियर ग्रास को जानते हो, मगर आपको मैं बता दूं, साम सर के खजाने में है ना बहुत कुछ है, वो समय आने पे आपको पता चलेगा। तो आप ये मत सोचो कि आपके यहाँ पे नेपियर ग्रास अगर कम आता है नहीं आता है तो क्या होगा। We have ready model for that. MCL ने उसकी तैयारी करके रखी है। ऑर्गेनिक फार्मिंग, ये हमारा सेकंड है most important sector to convert cancer farming into 100% organic farming. मित्रों, आज कैंसर की मात्रा इतनी बढ़ रही है और वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि अगर 10-15 साल में हमने इस व्यवस्था को नहीं बदला, इन केमिकल फार्मिंग को नहीं बंद किया, तो घर घर कैंसर होगा। अगर आपको मेरी बात पे विश्वास ना हो ना, किसी कैंसर हॉस्पिटल के अंदर जाके विजिट करो, आपकी रूहें कांप जाएगी। आप सोच नहीं सकोगे, सो नहीं सकोगे, खा नहीं सकोगे। आज मैं जब किसी फल को देखता हूं ना, मुझे केमिकल दिखता है उसके कलर में, क्योंकि हम सिर्फ केमिकल खा रहे हैं। इसको बदलना होगा। आप सब जानते हो, पंजाब के भटिंडा से राजस्थान के बीकानेर एक ट्रेन चलती है। उस ट्रेन में सिर्फ कैंसर पेशेंट जाते हैं और इसलिए उस ट्रेन को कैंसर ट्रेन कहते हैं। मित्रों, ये कैंसर, इसको बदलना होगा, इसको खत्म करना होगा, और वो तब तक नहीं हो सकता जब तक हम 100% ऑर्गेनिक फार्मिंग पे ना जाए। इसके लिए बहुत सारे इनपुट्स लगेंगे, ये सारा एमसीएल आपको प्रोवाइड करेगा। MCL eco friendly product manufacturing and promotion, ये एमसीएल एमवीपी के माध्यम से करेगा। इसके लिए जो सपोर्ट चाहिए वो सारा एमसीएल देगा। डेयरी हस्बेंड्री, दूध, दूध के बारे में अगर बात करें तो भारत के 90% से ज्यादा लोग तो दूध पीते ही होंगे। बच्चों को तो हम पहले कहते हैं भाई दूध पी, मगर क्या वो दूध सचमुच पिलाने योग्य है क्या? बीच में रिपोर्ट्स आया था डब्ल्यू एच ओ का, उस रिपोर्ट में डब्ल्यू एच ओ ने किया, कहा कि भारत में जो प्लास्टिक की थैली का दूध है उसमें जो मिलावट और जो केमिकल्स है उसके कारण बाय 2025।
आज 2022 चल रहा है, 2025 तक 80% भारतीयों को कैंसर हो जाएगा because of plastic bag milk. मुझे पता नहीं ये सच होगा कि नहीं, मगर इट्स अ थ्रेट। अगर ये दूध हमारे बच्चों को हम अच्छा बोल के पिला रहे, आपके पास हो सकता है करोड़ों रुपए हो, गाड़ी हो, बंगले हो, you may be the best person, but अगर हमारे खाने में केमिकल है, हम कैंसर के खतरे में जी रहे, तो what is the use of that money. तो 100% ऑर्गेनिक ए टू मिल्क की तरफ हमको जाना है। Local friend, eco friendly product, local handicraft, हर राज्य का देखो ना, ये कितने सुंदर फोटो दिख रहे हैं। ये कला कृतियाँ पूरी दुनिया मांग रही है यार, इसको लेके जाते हैं लोगों तक। Assessment of specific crop, activity, handicraft, animal husbandry, जिस गाँव के लिए जो है वो करेंगे। ये फोटो क्या है पता है? ये भी एक प्रकार का बायोमास है, इसे कहते हैं एल्गे। और इसका एक प्रकार मैं बताऊं, स्पिरुलिना, जिसको हम गोली, न्यूट्रिशन गोली की तरह वापरते हैं। इस विषय में मैं अभी गहराई से नहीं जा रहा हूं, बट इसको आप यूट्यूब पे स्टडी कर सकते हो। जहां पे बहुत पानी नहीं है, जहां पे जमीन अच्छी नहीं है, वहां पे इस तरह के टैंक बना के इसके अंदर भी बायोमास की खेती हो सकती है, स्पिरुलिना यानी एल्गे की खेती हो सकती है। डेमो प्रोजेक्ट, मित्रों हमने एक स्ट्रेटेजी बनाई हुई है। हर गाँव में सबसे पहले हम जो करेंगे ना, उसका एक डेमो लगाएँगे। उसका एक उदाहरण दूं तो हमने बहुत सारी जगह पे नेपियर ग्रास के ऑलरेडी डेमो प्लांटिंग की है, और वो डेमो खड़ा होता है, लोग अपनी आँखों से देखता है और तब उसे पता चलता है कि हाँ डेमो मतलब क्या है। अगर नेपियर ग्रास की बात करूँ तो नेपियर ग्रास के तो बहुत डेमो है, मगर आगे जाके जो काम हम करेंगे, चाहे वो खेती हो चाहे कुछ भी हो, ये सारी चीजों के डेमो पहले एमवीपी वालों के थ्रू होंगे। ट्रेनिंग्स, देखो मित्रों, आज आपको एक देश का नाम मैं बताना चाहता हूं, वो देश है इजराइल। मुंबई, नवी मुंबई और थाना, इन तीन जिलों को मिलाओ ना तो पूरा इजराइल बन जाएगा। पॉपुलेशन अगर इन तीन अपने जिलों की बात करूँ तो ढाई करोड़ है और पूरे इजराइल का पॉपुलेशन अस्सी लाख है। मगर आज एग्रीकल्चर में they are the world leader. क्यों? क्योंकि उन्होंने ना सिर्फ टेक्नोलॉजी विकसित की मगर उसकी ट्रेनिंग भी उनके किसानों को दी। ये ट्रेनिंग देने का काम भी है ना एमसीएल एमवीपी के माध्यम से ही करेगा। Supply of all input for farmer, आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर चाहिए, ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड चाहिए, बायो पेस्टिसाइड चाहिए, बायो फर्टिलाइजर चाहिए, ऑर्गेनिक सीड चाहिए, उसके मार वो जो कुछ चाहिए ना वो सब एमसीएल आपको सिस्टमेटिकली देगा। और एमसीएल की पॉलिसी हमेशा एक है, एमसीएल कोई साहूकार नहीं है कोई जो आपको लूटने आएगा, एमसीएल तो देने वाला है, is not a taker, is a giver. तो हमारी हर स्ट्रेटेजी के पीछे भावना देने की होगी, लेंगे जो कमाएँगे वो भी आपको ही देना है। बायबैक ऑफ प्रोडक्ट, आपके प्रोडक्ट को ना सिर्फ सपोर्ट करना, ना सिर्फ ट्रेनिंग देना, उनका बायबैक करना, उसको मार्केट दिलाना, ये काम भी एमवीपी के द्वारा ही होगा। Assessment of various crop and area, मित्रों भारत में आज भी साइंटिफिक खेती नहीं होती। आप में से कितने लोगों ने आपकी मट्टी का साइंटिफिक टेस्ट कराया है कि उस मट्टी में क्या क्या है और क्या क्या नहीं है? अभी गवर्नमेंट बहुत कुछ फोकस कर रही है, राज्य सरकारें भी कर रही है, कृषि अधिकारी के लोग भी, यानी गवर्नमेंट के एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के लोग भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। मगर क्या हमको जागरूक नहीं होना चाहिए? क्या हमें खुद को अपनी मिट्टी का टेस्ट नहीं करना चाहिए और एनालाइज करके साइंटिफिक वे से खेती होनी चाहिए? ये पूरी व्यवस्था भी एमसीएल करेगी, एमवीपी के माध्यम से करेगी। Coordination with various government official department. Government ने हर काम के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट बनाए हैं, बहुत सारी व्यवस्थाएँ बनाई है, मगर अधिकतर व्यवस्थाएँ हमारे किसान को पता ही नहीं होती। ये कोऑर्डिनेशन का काम भी एमवीपी के द्वारा होगा। लोकल मार्केट पोटेंशियल असेसमेंट, हम उस मार्केट को स्टडी करेंगे पूर्ण रूप से, उसकी जरूरतों को समझेंगे और उस हिसाब से प्लानिंग करेंगे। Identify the skill of people and support them with adequate training. हर जगह के स्किल्स क्या है, टैलेंट क्या है, उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे और उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। ये है हमारे आदिवासी। आज तो आदिवासी पहले की तरह नहीं है, आज बहुत आगे बढ़ चुके हैं। ऐसे ही एक आदिवासी व्यक्ति जो कि राज्यसभा सांसद है, वो हमारे परिवार से जुड़े हुए हैं। मगर इन आदिवासियों के पास है ना जबरदस्त ज्ञान है, फॉरेस्ट के बारे में, जंगल के बारे में इनकी जागरूकता है ना बहुत ज्यादा है। ये लोग हैं जिन्होंने जंगलों को बचाया है और इनके पास वो जड़ी बूटी का ज्ञान है। मैं आपको एक छोटा सा अनुभव बताऊंगा। कुछ दिन पहले मुझे सर्दी कफ हुआ था और रमेश पाटिल सर जो मेरे कलीग है, जिनको ने मोखाड़ा तालुका है, वो आदिवासी बेल्ट है, वहां से उन्होंने जो एक लिक्विड लाके दिया सर, तीन बार दिन में मैंने एक उस बॉटल का ढक्कन उतना ही पिया और मेरी पूरी सर्दी ठीक हो गई, कफ निकल गया, खांसी निकल गया। और ये दो तीन चीज लोग, लोगों के साथ हुआ। इनके पास जो ज्ञान है ना वो कहीं नहीं है। इस ज्ञान को बाहर लाना है और इनको आगे बढ़ाना है, ये काम हमको करना है। वेरियस सोशल एक्टिविटी, जो कुछ उस गांव की जरूरत है, we will do. Creating ritual for welfare of villages, गांव के विकास का काम। Assessment of food, herbal medicine, herbal cosmetic. मित्रों, आयुर्वेद, आपने अगर कोरोना काल में सबसे ज्यादा कुछ पिया ना तो काढ़ा पिया, मगर ये सिर्फ आपने नहीं पिया, पूरी दुनिया ने पिया और दुनिया आयुर्वेद को आज मान रही है। हर्बल मेडिसिन, इसकी ताकत आज पूरी दुनिया पहचान रही है। मैं आपको कुछ कंपनियों के बाद में एग्जांपल दूंगा। स्पेशलाइज सर्विस if required, जो कुछ स्पेशलाइज सर्विस चाहिए वो हम देंगे। How MCL going to support MVP? MCL is partner of MVP at every step. MCL आपका साथीदार है। यहाँ पे पार्टनर का मतलब वो नहीं है कि जो आपसे सिर्फ पैसा लेने आया है। यहाँ पे पार्टनर का मतलब है वो जो आपका अपना हिस्सा है, जो आपके साथ कंधे से कंधा मिला के काम करेगा। और एमसीएल वो व्यवस्था है। It's a partner of MVP at every step. MCL shall help to make MVP a strong, capable, self sufficient entrepreneur. मित्रों, आज भारत 140 करोड़ का देश है और जब कोई बच्चा पढ़ के आता है ना तो वो सबसे पहले क्या मांगता है पता है? कि मुझे एक सरकारी नौकरी मिल जाए। अगर सरकारी नहीं मिलती तो कोई अच्छी कंपनी में मिल जाए, और वो नहीं मिलती है तो चल भाई कोई शादी मिल जाए, मगर क्या मिले? नौकरी मिले। हम मैनेजर्स बना रहे, हम वर्कर्स बना रहे, हमको एंटरप्रेनर्स बनाने चाहिए। भारत में आदिकाल में उद्योजक थे और इसलिए भारत विश्व गुरु था। और इस तरह के उद्योजकों को आइडेंटिफाई करना, उनको ट्रेन करना और उनको उद्योजक बनाना, ये एमसीएल का काम है। ये एमवीपी, ये एक उद्योजक का पूरा समूह होगा भारत में और उनके साथ अनेक उद्योजक जुड़ेंगे। MCL shall create support system for MVP. आपको जो सपोर्ट चाहिए वह एमसीएल से आएगा। Processing unit as per need of villages. मित्रों, फूड प्रोसेसिंग, जैसे मेरा तहसील है दहाणु, दहाणु में चीकू उगते हैं, चीकू की वाड़िया है, तो वो चीकू सुबह मार्केट में बिकते, जितने बिके इतने बिके, बाकी खराब हो जाते। क्या मैं मेरे उस तहसील में एक चीकू जूस की फैक्ट्री नहीं डाल सकता? आपके यहाँ पे कुछ और होता होगा, कहीं पे और कुछ होता होता तो उसको प्रोसेसिंग यूनिट उसी गांव में डालेंगे और वहां से उसको एमसीएल ब्रांड के नीचे पूरे देश में नहीं पूरी दुनिया में सप्लाई करेंगे। स्टोरेज एंड लॉजिस्टिक। मित्रों, आप किसान हो और बहुत बार आपने आपका प्रोडक्ट, आपकी मेहनत जो आपने उगाई है खून पसीना बहा के, वो औने पौने दाम पे बेच दी होगी। क्यों? क्योंकि पैसे की जरूरत थी। अगर आपके पास स्टोरेज हो, आपको समय पे फाइनेंशियल सपोर्ट मिल जाए, तो क्यों आप आपका माल औने पौने दाम पे बेचोगे? और ये व्यवस्था लॉजिस्टिक, स्टोरेज, ये हम करने जा रहे हैं एमवीपी के माध्यम से। Training and guidance for MVP, training guidance जितना चाहिए उतना मिलेगा। मार्केटिंग असेसमेंट टोटल मिलेगा। टेक्निकल गाइडेंस, अगर हम टेक्निकली साउंड हो गए ना तब हमारा विकास होगा, क्योंकि आज का आधुनिक युग ये टेक्नोलॉजी का युग है और ये पूरा सपोर्ट भी एमसीएल से मिलेगा। और MCL shall help MVP to transform village. एक विलेज को अपनी पूर्ण क्षमता पे विकसित करने के लिए जो कुछ चाहिए वो एमसीएल करेगा। मित्रों, अब बात करते हैं मुद्दे की, क्योंकि आप सब जब शुरुआत में जुड़ते हो कहीं ना कहीं दिमाग में एक ही एंगल होता है, पैसा। पैसा के बारे में मैं थोड़ा जरूर बताऊंगा, मगर ये जो अभी तक मैंने आपको बताया इससे आपकी आंखें खुल चुकी होगी, आपको ये पता चल गया होगा कि पैसा बाय प्रोडक्ट है, मगर यहाँ पे हम देश के लिए, गांवों के लिए, अपने लिए, अपने परिवार, मित्र, पूरे गांव, सबके लिए भला करने जा रहे हैं। तो आप समझते हैं पहला सेक्टर, पहला सेक्टर जो है हमारा बायोमास फार्मिंग। इस फोटो में आप हमारे एक super leader Kiran Gogre sir को देख सकते हो। इस फैंटास्टिक लीडर, और इनको भी मैं बहुत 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 लाइक करता हूं। मतलब बायोमास की अगर बात करें तो पहले गांवों का डेटा समझते हैं। भारत में दो लाख तिरपन हजार एक सौ तिरसठ ग्राम पंचायत है एज पर जनवरी 2019 रिकॉर्ड। टोटल खेती योग्य जमीन 139.4 मिलियन हेक्टेयर भारत में है। एग्रीकल्चर लैंड अंडर क्रॉप मतलब खेती जो होती है वो 557.6 हेक्टेयर, ये हर ग्राम पंचायत में मिनिमम होती है, मतलब ये एवरेज है मिनिमम, मगर इससे कई गुना ज्यादा भी होती है। टोटल वेस्टलैंड इन इंडिया मतलब जो उपजाऊ नहीं है ऐसी जमीन 55.76 मिलियन हेक्टेयर, इतनी बड़ी मात्रा में अनुपजाऊ जमीन है। और जैसे मैंने अभी आपको एल्गे के फोटो दिखाए थे, वो जो टैंक बने हुए थे, इस तरह से हम उन बिन उपजाऊ जमीन में भी हमारा बायोमास उगा सकते हैं। Average waste land in each gram panchayat 223 hectare. मित्रों, ये जमीन, हमारा देश जमीन में है ना बहुत रिच है, हर जमीन की अपनी स्पेशलिटी है, अपनी अलग प्रकार है। और total land available for you in each gram panchayat 780.6 hectare, पांच सौ सत्तावन पॉइंट सिक्स खेती योग्य और 223 जिसमें खेती नहीं हो सकती, मगर हम इसमें भी बहुत कुछ कर सकते हैं, वो मॉडल भी हमारे रेडी है। और our minimum business target MCL को मिनिमम 10 टन से शुरू करके 100 हेक्टर, सॉरी 10 हेक्टर से शुरू करके 100 हेक्टर बायोमास फार्मिंग हर गांव के लेवल पे, ग्राम पंचायत के लेवल पे लेके जाना है। 50 हेक्टर कॉस्मेटिक हर्बल मेडिसिन, ये हमारा स्ट्रेटेजी है। और 100 टू 300 हेक्टर ऑर्गेनिक फार्मिंग, मतलब एक गांव में मिनिमम मिनिमम साढ़े चार सौ हेक्टर, इतना तो हमारा रोल मॉडल बेसिक रेडी है और इसको हम दुगना तिगना भी कभी भी कर सकते हैं। ट्रेडिशनल खेती ऑर्गेनिक पद्धति से तो करेंगे, मगर उसमें विज्ञान भी वापरेंगे और जो आधुनिक क्रॉप है वो क्रॉपों की खेती करेंगे, क्योंकि उसकी मार्केट बहुत ज्यादा है। बहुत बार हम क्या करते हैं, समझो सब चावल उगा रहे तो हम भी चावल ही उगाते, मगर कोई ये एनालिसिस नहीं करता कि ये चावल का कितना प्रोडक्शन देश में है, कितनी जरूरत है, क्या हम उगाएंगे तो बिक जाएगा, मार्केट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये पूरा एनालिसिस भी हम करेंगे। बायोमास फार्मिंग पोटेंशियल की अगर बात करें तो procurement of biomass at rupees one thousand per ton from farmer. और आप सबको अब नेपियर ग्रास पता चल गया है, मगर अगर इसके बारे में थोड़ा मैं बताऊं तो ये गन्ने की तरह लगता है, एक बार लगाने पे 8 साल मिनिमम चलता है। पहला कटिंग 3 महीने में, पर हर फिर हर 2 महीने में कटिंग मिलता है। और पर एकड़ पर ईयर हम तो 150 से 250 टन ही क्लेम करते थे, मगर पंढरपुर में हमारे एक एंटरप्रेनर है मिस्टर भीमराव कोंडोबेरी सर, जो कि एक रिटायर्ड कृषि अधिकारी है, उन्होंने एक नेपियर ग्रास को लाया और उस, इस तरह से विकसित किया कि वहां पे एग्रीकल्चर साइंटिस्ट महाराष्ट्र के गए, एग्रीकल्चर ऑफिसर्स गए, उन्होंने तीन टीम बनाई और तीनों टीमों ने डेटा लिया, मिनिमम क्या हो सकता है और मैक्सिमम क्या हो सकता है। Minimum was 800 ton per hectare नहीं, पर एकड़ पर ईयर, और मैक्सिमम वाज 3200 टन पर एकड़ पर ईयर। चमत्कार है मित्रों, चमत्कार। एवरेज वाज 1700 टन पर एकड़ पर ईयर। और ये आप आपकी आँखों से जाके देखो। मैं सारे एमवीपी उद्योजकों से विनती करूँगा कि वो लोग अपने तालुका के एमवीपी वालों को लेके जाए, वहाँ से नेपियर ग्रास के, क्योंकि वो साइंटिफिक वे से डेवलप है, वो गवर्नमेंट सर्टिफाइड है और वो प्रॉपर वे से उन्होंने किया है, वो आपको सिखाएँगे, वो आपको समझाएँगे और उसका लाके आप एक डेमो इनिशियली करो। और ये नेपियर ग्रास ये किसानों का भविष्य बदलने वाला है, ये किसानों को जबरदस्त इनकम देने वाला है, that is to at zero risk. क्योंकि समझो ये क्रॉप खराब हो गया, इसको कीड़े लग गए, हमको कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ता। We are concern with quantity and not with quality. तो ये एक आसान क्रॉप है मित्रों। अगर बायोमास के यूजेजेस की बात करें तो for production of biofuel number one, for production of biocoal और कैटल फीड, मतलब आपकी गाय भैंसों को चारे की तरह भी आप दे सकते हो। और भविष्य में हम इसका चारा बना के भारत में अगर मिलता है बहुत अच्छा है, क्योंकि हम तो गांव-गांव उगाएँगे, मगर पूरी दुनिया को दे सकते हैं। अरब कंट्री में घास नहीं उगता, वहाँ पे भी दे सकते हैं। आपको पता ही होगा कि अभी अरब कंट्री ने कितने मैट्रिक टन गोबर मंगाया है। अब इसमें का एक मैं बहुत महत्वपूर्ण आपको बात करना चाहूँगा कोल के बारे में। आज के इस विषय में हमको उसने, हमने इस विषय को विस्तार से नहीं लिया है, बट आपको ये जानना जरूरी है, इसलिए मैं थोड़ा सा बताऊँगा। मिस्टो, जो कोयला है ना, कोयला, उसकी वर्ल्ड मार्केट है 60 लाख करोड़, 60 लाख करोड़ की वर्ल्ड मार्केट है। भारत की मार्केट बात करें ना तो वो भी 10 लाख करोड़ की मार्केट है। कोयला प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण है विश्व में, क्योंकि उसमें सबसे ज्यादा प्रदूषण होता है। कोयला जब हम जमीन से निकालते हैं तो वहाँ जंगल होते हैं, जंगल के जंगल नाश होते हैं, जमीन का पूरा नुकसान होता है, पर्यावरण का पूरा बैलेंस बिगड़ जाता है। हम रिसेंटली एंटर हुए हैं बायोकोल इंडस्ट्री में, और आपको लगेगा ये अचानक इसकी शुरुआत क्यों की, तो मित्रों मैं आपको बता दूँ, दो साल पहले जब हम डॉक्टर श्याम सर का प्रेजेंटेशन सुनते थे, ढाई साल पहले, तब हमारे मन में यह सवाल आता था कि अरे बायोफ्यूल के लिए जब शुरू में हम दस टन से शुरू करेंगे तो शायद हंड्रेड एकड़ या हेक्टर इतनी जमीन बस हो जाएगी, फिर इतनी सारी जमीन, इतने सारे किसान, अरे हम कैसे करेंगे सर? हमारे सबके मन में सवाल आता था। तब डॉक्टर श्याम सर कहते थे मेरे पास वो स्ट्रेटेजी रेडी है कि आप कितना भी नेपियर घास उगाओगे ना मैं ले लूँगा। जो चीज हमको समझ में नहीं आती उसका प्लान डॉक्टर शाम सर के पास कई सालों पहले रेडी होता है और उसी का एग्जाम्पल है बायोकोल। बायोकोल में हम हर विलेज में जो हमारे एमवीपी प्रोजेक्ट है वहां पे 10 हेक्टर यानी 25 एकड़ से शुरू करके 100 हेक्टर यानी 250 एकड़ Napier grass only for biofuel जाएगा, बायोकोल जाएगा। और ये बायोकोल भारत सरकार ने पॉलिसी बनाई है, जीआर दिया है कि प्राइवेट पावर प्लांट या गवर्नमेंट प्लांट पावर प्लांट इनको कंपलसरी लेना है। तो ये कितनी बड़ी इंडस्ट्री है। पहले लोग ये सोचते थे कि हमारे यहाँ पे फैक्ट्री लगने के लिए परमिशन लगेगी और इसको समय लगेगा, और लगता भी है क्योंकि सारी प्रक्रिया में जाना है। मगर बायोकोल अगर आप 100% एमवीपी करते हो, अगर आप आपके किसानों का टारगेट कर लेते हो, तो आपके यहाँ पे इमीडिएट स्टार्ट हो सकता है। और कल इसके विषय में एक मीटिंग हुई उन लोगों की जिन्होंने 100% एमवीपी की है, और कंपनी का टारगेट है कि 3 से 4 महीने में यहाँ पे बायोकोल इंडस्ट्री, बायोकोल के प्रोडक्शन यूनिट प्रोडक्शन में हो गए। तो एक बात समझ लीजिए, फैक्ट्री तो लगेगी बायोफ्यूल की, मगर उसके पहले बायोकोल लगेगा और इसके कारण हमारे किसानों के घर में पैसे जाएंगे। अब बात करता हूं पैसे की। मित्रों, अगर 10 हेक्टर एक गांव में लगता है और एक हेक्टर में एवरेज, मैं हेक्टर की बात कर रहा हूं, जबकि एक एकड़ में 700-800 टन नेपियर घास आ रहा है, कहीं 300 टन आ रहा है, कहीं 200 आ रहा है, तो हम मिनिमम पकड़ते हैं 200 टन पर एकड़, यानी 500 टन पर हेक्टर मिनिमम पकड़ रहा हूं मैं, मिनिमम। और अगर 500 टन पर हेक्टर हुआ तो 10 हेक्टर में 5000 टन नेपियर ग्रास हुआ सालाना। अगर ये 1000 रुपए से बायबैक हुआ तो रिवेन्यू कितनी हुई पता है? उस गांव को हम सालाना 50 लाख रुपए देंगे और उसका 10% अगर एमवीपी के हाथ में आया तो 5 लाख रुपया तो सिर्फ नेपियर ग्रास का आएगा। 10 हेक्टर पे, 20 हेक्टर, 30 हेक्टर, 50 हेक्टर, 100 हेक्टर, 5 लाख टू 50 लाख रुपया MVP is going to earn only because of biomass. मैं हमेशा ऐसा कहता था एमवीपी इज द क्रश, इसको ले लो, ले लो, ले लो। जिन लोगों ने लिया वो लकी है, क्योंकि आज से व्यवस्था बदल गई है। अब इसके बाद आप फीडबैक दोगे, एमसीएल उसको असेसमेंट करेगा, एमसीएल को लगेगा आप एलिजिबल हो, तभी ही आपको बोला जाएगा बुकिंग करो। आने वाले समय में एमवीपी के इंटरव्यू चालू हो जाएंगे। एमवीपी ये ऐसे नहीं मिलेगा, it is going to be tough. यहाँ पे कंपनी पैसे नहीं बढ़ा रही है, क्योंकि कंपनी का लक्ष्य पैसे लेना नहीं है, मगर कंपनी का लक्ष्य राइट कैंडिडेट को आइडेंटिफाई करना है। Biocoal is the revolution for MVP. ये तो मैंने सिर्फ एक प्रोडक्ट की बात की, बायोफ्यूल, बायोफ्यूल के लिए करना है, कैटल फीड, उसके अलावा हमारे बहुत सारे प्रोडक्ट, जिसमें से दो प्रोडक्ट हमारे ट्रायल स्टेज पे है, जिसमें एक संजीवनी किट है, एक हमारा कैटल फीड है, और उसके रिजल्ट भी फैंटास्टिक है। मित्रों, एमवीपी इतना कमाएगा कि वो सोच नहीं सकता है। इसके बारे में, इसके कैसे आपको जुड़ना है उसके बारे में मैं लास्ट में आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊँगा। तो यूजेस ऑफ बायोमास अनलिमिटेड हो गया है यार, पूरी दुनिया को दे सकते हैं तो भी कम पड़ेगा। और हमारे पास ऐसी जमीन है, हमारे पास ऐसा वातावरण है, हमारे पास वो मैन पावर है कि हम इसको कर सकते हैं। अमेरिका, यूरोप, चाइना नहीं आ सकता हमारी टक्कर में। And this is the crush of MVP, this is the crush of biomass. Organic farming, मित्रों जैसे मैंने आपको बताया कि ऑर्गेनिक में हम ऑर्गेनिक करेंगे, ऑर्गेनिक चीजों का सपोर्ट करेंगे, मगर वैल्यू एडिशन करेंगे। एक सिंपल सा उदाहरण देता हूं। अगर आपके यहाँ पे गेहूँ की खेती हो रही है, आप गेहूँ समझो अठारह सौ रुपया टन यानी अठारह रुपया किलो बेच रहे हो, और वही गेहूँ मुंबई आते आते पैंतीस रुपया किलो हो जाता है। उस गेहूँ को आटा बनाता हूँ दो रुपया खर्चा करके, एक दो रुपये की प्लास्टिक बैग में अच्छे से ब्रांडिंग करता हूँ और बेचता हूँ, तो वो पैंसठ रुपया किलो आटा चला जाता है। मगर हमारा किसान ये क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि उसके पास होल्डिंग पावर नहीं है, मार्केटिंग पावर नहीं है, इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी नहीं है। सोचो अगर हम ये उनको दे दे तो ये सब हम कर ही सकता है ना। और हम किसी कंपनी को बंद नहीं करने वाले, हम उनको रॉ मटेरियल दे सकते हैं, हम उनको सप्लाई करें, अपनी ब्रांड तो बनाएँगे ही, मगर जिनको जो चाहिए वो सप्लाई करने का काम भी हमारे एमवीपी से होगा। इनकम पोटेंशियल बहुत ज्यादा है ऑर्गेनिक में। भारत तो भारत, दुनिया मांगेगा, और दुनिया जब मांगेगा ना तब रुपये में नहीं लेगा, डॉलर में लेगा, डॉलर में। This is what we need to understand. Eco friendly product, bioplastic, bio rubber, bio paint, herbal Ayurvedic medicine. ये कंपनियाँ देखो, डाबर, बैद्यनाथ, पतंजलि, विको, अरबों खरबों का बिजनेस है इनका। हम हो सकता है अपनी आयुर्वेदिक कंपनी बनाए, हम हो सकता है इनके सप्लायर बने, इनको जो चाहिए वो हम दे सकते हैं ना, क्योंकि एमवीपी आपका है यार, आपके वहाँ से जाएगा ये। So just understand the power of MVP. Herbal cosmetic, आज दुनिया केमिकल से दूर जा रही है और हर्बल की तरफ जा रही है। हर्बल में कितने ब्रांड है देखो, हिमालय हर्बल, लोटस, अनेक ब्रांड है जो हर्बल कॉस्मेटिक बनाई है। तो दो चार ही दिखाया, मगर दो चार हजार ब्रांड है, पूरी दुनिया इस पे काम कर रही है। इसका रॉ मटेरियल भी आप ही दोगे, कहाँ से आएगा यार? हमारे किसानों के खेतों से ही आएगा ना, और कहाँ से आएगा? That this is what we can do. Herbal paint, herbal paint kit, प्राकृतिक पेंट, गूगल पे जाओ सर्च करो, गोबर से अब पेंट बन रहा है। ये इंडस्ट्री, पेंट इंडस्ट्री इंडिया में 65,000 करोड़ की है। अरे यार, मेरा एमवीपी या मेरा किसान क्यों नहीं बना सकता है पेंट? हम कर सकते हैं। We will do this. Jute production, jute can be entire economy. Bamboo product, it can be economy. Bamboo से वो हर चीज बन सकती है जो आप सोच सकते हो। इतना पोटेंशियल बाम्बू में है। इनकम पोटेंशियल फ्रॉम और दिस. आप जितनी मेहनत करोगे, आप जितना अच्छे से कमिटमेंट करोगे, आप जितना काम करोगे, उतना ज्यादा आप प्रॉफिट कमाओगे। जहाँ चाह है वहाँ राह है। एमसीएल ने आपको ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है कि आप कुछ भी कर सकते हो। Organic animal husbandry, organic cow, goat shipping, bee farming, मधुमक्खी।
ये देखा जाए तो एक छोटा सा जीव है, मगर इसका महत्व जानते हो? वैज्ञानिक ऐसा कहते हैं कि अगर दुनिया में मधुमक्खियाँ खत्म हो गई ना तो उसके छह महीने में दुनिया खत्म हो जाएगी, क्योंकि खाना ही नहीं मिलेगा। जो परागीकरण मतलब जो खेती से यहाँ से बीज वहाँ मतलब एक से दूसरे पे जाना, ये सारा काम मधुमक्खियों के कारण होता है। ये मधुमक्खियाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हम एक मिशन की तरह ले रहे हैं और इसका एक डेमो हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है। ये भी मैं आपको बता दूँ खुशी के साथ। रिजल्ट आ रहे हैं। हमारे परिवार से भी बहुत लोग इसमें एक्सपर्ट्स है, वो लोग अच्छा काम कर रहे हैं। इसके ऊपर गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है। दिस इज बेसिक नीड. अगर आपके खेतों के आसपास मधुमक्खियाँ होगी ना अच्छे से, तो आपकी जो प्रोडक्शन है ना वो 20-30 प्रतिशत बढ़ जाएगा। और बी फार्मिंग ये भी हम भविष्य में बड़े लेवल पे करेंगे। Silk farming, silk is going to be a biggest industry, ये पूरी दुनिया को जरूरत है। ऑर्गेनिक पोल्ट्री, आपका animal husbandry, organic fishery, Bharat, अगर भारत की बात करें तो एक साइड अरबी समुद्र, एक बाजू हिंद महासागर और देश में हजारों नदियाँ। अगर फिशरी की बात करें तो प्राकृतिक रूप से केमिकल फ्री करना है, ये भी काम एमसीएल करेगा। Supply of clean fuel in villages, आपके घर में आप लोग बहुत बार सोचते होंगे या बहुत लोगों को सिर्फ ऐसा लगता होगा कि जो हमारा सीएनजी बनेगा या कुकिंग फ्यूल, ये जो फ्यूल बनेगा ये सिर्फ गाड़ियों में जाएगा। नहीं मित्रों, ये गाड़ियों में तो जाएगा ही, इसके साथ साथ ये इंडस्ट्रियल फ्यूल में जाएगा, इसी के साथ साथ ये होटल इंडस्ट्री में कुकिंग में जाएगा, डोमेस्टिक कुकिंग में जाएगा और इससे हम बिजली यानी इलेक्ट्रिसिटी का भी निर्माण करेंगे। तो इसका मार्केट अनंत है, अनंत। जितनी कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं ना उतना हमको बढ़ाना होगा। शुरुआत एक फैक्ट्री से होगी, आगे हर लोगों के साथ हम जुड़ते जाएँगे। ये हमारा पूरा स्ट्रेटजी है। ट्रांसपोर्ट फ्यूल तो है ही है। हमारे फ्यूल को हम क्या नाम देते हैं आपको पता है? सीएनजी, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस, ये तो है, मगर एम फॉर एमसीएल, हमारे ईंधन का नाम है एमसीएनजी, ये हमेशा ध्यान रखना। MCL CNG is our brand. CNG जब किट लगेंगे गाड़ियों में, अभी नई गाड़ियाँ तो सीएनजी की बहुत आ रही है। अगर आप मारुति की देखोगे ना तो मारुति ईवी नहीं बनाता, इलेक्ट्रिक व्हीकल मारुति बनाता ही नहीं, ही अंडरस्टैंड बिजनेस, वो बनाता है सीएनजी गाड़ियाँ। डीजल गाड़ी भी उन्होंने बंद कर दी। आज अगर सबसे ज्यादा कोई गाड़ियाँ सीएनजी की बना रहा है तो मारुति बना रहा है और सबसे ज्यादा बेच भी रहा है। सात आठ मॉडल है उनके जो सीएनजी के हैं, मगर जो पुरानी पेट्रोल गाड़ियाँ है उन गाड़ियों में अगर सीएनजी किट लगाना है तो वो बिजनेस भी हमारे चैनल पार्टनर, हमारे एमपीओ डायरेक्टर, आप ही लोग तो करोगे यार, और कौन करेगा। अगर हम बात करें इसके पोटेंशियल की तो पेट्रोल गाड़ी में तो सीएनजी किट लगता ही है, मगर डीजल गाड़ी में भी लगता है, आपको पता नहीं होगा शायद, मगर छोटी कार में वो उतना वायबल नहीं होता, मगर बड़े ट्रक में अगर लगाए तो साल भर में उसका खर्चा रिकवर हो सकता है। तो आप अगर यूट्यूब पे जाके देखोगे तो नागपुर में सीएनजी से डीजल बसें चल रही है। इसका मतलब क्या हुआ, डीजल से भी ट्रक्स, डीजल इंजन भी सीएनजी पे कन्वर्ट हो सकते हैं, सिर्फ उसका कॉस्टिंग ज्यादा होता है।
आज supply of food and food product ये भी हमारा होगा, क्योंकि हर जगह पे ये लगना है this is the basic necessity supply of MCL eco friendly product और complete study and assessment of resource available in gram panchayat. अगर मैं एक स्लाइड पीछे जाऊँ तो what exactly to be done क्या करना है हमको? एग्जैक्टली क्या करना है? सबसे पहले आपके गाँव को अच्छे से स्टडी करो। आप गाँव में जन्मे हो, गाँव में पले बड़े हो, मगर शायद उस नज़र से आपने कभी गाँव को नहीं देखा होगा। अब अपने गाँव की क्षमताओं का पूरा का पूरा अभ्यास करो। क्या क्या रिसोर्स है आपके गाँव में? कितनी ज़मीन है, कितने कुएँ हैं, कितने तालाब है, पानी का क्या है, मट्टी कैसी है, घर कितने हैं, युवा कितने हैं, हर चीज़ को स्टडी करो। Assessment of potential of various economic activity ये आपको पूरा स्टडी करना है। असेसमेंट ऑफ़ बिज़नेस पोटेंशियल आपके गाँव में कितना बिज़नेस हो सकता है, बेचने की चिंता मत करो, सिर्फ़ आप बनाने की चिंता करो। बेचने के लिए एमसीएल की व्यवस्था आज भी रेडी है। अगर मैं एक एक सैंपल दूं ना तो भी मुझे एक प्रोडक्ट कम से कम पाँच हज़ार पीस देना पड़ेगा, तब जाके हमारे सिर्फ़ सैंपलिंग होगा। तो we are ready with the system और identify the problem and change you you want to make with help of MCL. आपके गाँव में क्या क्या समस्या है उसको आइडेंटिफाई करो और उसको बदलने का व्यवस्था करेंगे हम हमारे एमसीएल के साथ। आने वाले दस साल का आपके गाँव का रोड मैप बनाओ। मित्रों, जब हम बच्चे होते हैं ना, तब हम सपने देखते हैं। कोई सोचता है साइंटिस्ट बनूँगा, कोई बोलता है डॉक्टर बनूँगा, कोई सोचता है इंजीनियर बनूँगा, कोई किसान बनेगा। मगर अब आपको आपके बारे में नहीं सोचना है, अब आपको आपके गाँव के बारे में सोचना है। आने वाले दस साल का, मैं तो कहूँगा पच्चीस साल, पच्चीस साल का विजन बनाओ। तीन महीना, छह महीना, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, पूरा का पूरा गाँव का रोड मैप बनाओ। मगर हमको मैक्सिमम तो सब अचीव करना है आने वाले तीन से पाँच साल में, बाकी तो विकास होते ही रहेगा। तो make your own road map of villages, prepare the blueprint. और यहाँ पे मुझे एक व्यक्ति का नाम लेने की दिल से इच्छा हो रही है, वो व्यक्ति है हमारे दत्ता शिवने सर, तालुका शिरूर अनंतपाल, और उनकी पूरी टीम, उनके एमवीपी, उनके channel partner. Wow, what a fantastic team. First team जिन्होंने गांव-गांव का पूरा सर्वे किया, ब्लूप्रिंट बनाया, तालुका का ब्लूप्रिंट बनाया और प्रॉपर डीपीआर रेडी किया। सैल्यूट करना चाहता हूँ मैं दत्ता शिवने सर और उनकी टीम को, और उसके साथ साथ सैल्यूट करना चाहता हूँ किशोर राठौड़ सर, हमारे सीनियर प्राइम BDA, जो वहाँ पे उनको जबरदस्त गाइडेंस और सपोर्ट देते हैं। मित्रों, ये ब्लूप्रिंट आप सबको अपने गाँव का बनाना है। अगर मेहनत करोगे ना, मेहनत एक बार की होती है मगर बाद में उसका रिजल्ट जबरदस्त होता है। MCL make people.
villages, मतलब हमको 60% लोगों को उस गांव के जोड़ना है, that is compulsory. और हम जोड़ने के लिए हमारे एमपीओ की व्यवस्था है। आपको और एक बात यहाँ पे मैं एक नोट देना चाहूंगा, वो नोट ये है कि पहले लोगों को ऐसा लगता था कि ये पैसे हम जमा कर रहे हैं, ये एमसीएल लेके जाएगी और प-, कल को लोग हमारा गला पकड़ने आएंगे। मित्रों, जो फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी यानी एमपीओ, एमसीएल प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन में जो भी कलेक्शन होता है उसका एक रुपया भी एमसीएल नहीं लेती। That entire money lies with only that farmer producer company MPO, और वो उसका गांव के विकास के लिए, किसानों के विकास के लिए, उनके ट्रेनिंग के लिए, उसके लिए यूज कर सकता है। उनका इन्वेस्टमेंट तालुका फैक्ट्री में होता है, उसके अगेंस्ट उतने शेयर्स उस फार्मर प्रोड्यूसर यानी एमपीओ को जाता है, जो आगे जाके हम किसानों को देने की व्यवस्था करेंगे अगर सरकार के नियम परमिट करेंगे तो, जो आज है, कल का मैं भविष्य नहीं जानता। मगर आप लोगों को कोई हमेशा ये निश्चिंत रहना है कि एमसीएल पैसे जमा करने वाली कंपनी नहीं है, नहीं तो ये ढाई सौ तीन सौ जो एमपीओ ने पंद्रह पंद्रह हजार दस दस हजार किए, ये पैसे एमसीएल ने ले लिए होते। एमसीएल ने इसमें से एक रुपया भी नहीं लिया मित्रों, और ना कभी लेगी। तो जस्ट बी श्योर कि आपको कोई चिंता नहीं है। मगर हमारा टारगेट क्या होना चाहिए मित्रों, जितने ज्यादा लोग आपसे गांव में जुड़े होंगे उतना मजबूत आपका काम होगा, उतना मजबूत आपके बिजनेस का विकास होगा। आने वाले भविष्य में फॉरेन की कंपनी आएगी और फिर से हमको गुलाम बनाएगी। आज भी East India Company version 2 Bharat में है, आपको पता है। इन लोगों से मुझे कोई तकलीफ नहीं है, मुझे तकलीफ मेरे अपने लोगों से है। हम क्यों नहीं कर सकते यार, हम करके दिखाते हैं, हम यहां भी देंगे और दुनिया में भी देंगे। Now we will become global. अब उनका समय खत्म, हमारा समय शुरू। Most important is vision goal, Saturday session. मित्रों, जब हम सैटरडे सेशन की बात करते तो क्योंकि कोरोना काल था तो हम ऑनलाइन ले रहे थे, बट अब वो समय खत्म हो गया। गांव-गांव जाना है और हर एमवीपी वाले को कंपलसरी सैटरडे सेशन अपने गांव में लेना है। सैटरडे सेशन क्या है? ये लोगों को कनेक्ट करने की व्यवस्था है। सैटरडे सेशन क्या है? सैटरडे सेशन लोगों को अवेयर, जागरूक करने की व्यवस्था है। आपको सैटरडे सेशन में जाके कोई बिजनेस नहीं सिखाना है, जस्ट डिस्कस विद देम। जैसे आप आपके गांव के नुक्कड़ पे चाय पीते वक्त कभी करते हो, आपके घर में आपके दोस्तों के साथ करते हो। मित्रों, सैटरडे सेशन का एक नई व्यवस्था मैंने पिछले शनिवार से उत्तर प्रदेश के जौनपुर डिस्ट्रिक्ट के केराकत तहसील में पीएम शेख जी के वहां से की। वहां पे हमने एक इनफॉर्मल, मतलब ना वहां पे हमने हॉल बुक किया, ना वहां पे हमने माइक लाए, स्पीकर लाए, ना किसी को शाल पहनाना, ना नारियल देना, कोई भी प्रक्रिया हमने की नहीं की। हमने क्या किया, हमने किया सिंपल, एक जगह पे चाय की दुकान पे हम मिले, वो चाय वाले ने हमको 10-15 कुर्सियां दी और उसी पे बैठ के हमने चर्चाएं की। मित्रों, आप हर एमवीपी वाले को एक दिन डिसाइड करना है, वो दिन और वो समय, कोई आए कि ना आए, आपको उस जगह पे जाके खड़ा रहना है।
आप अगर गाँव के हो, आपके मित्र होंगे, वो मित्रों को आप शायद कभी मिल पाते होंगे, कभी नहीं मिल पाते हो, मिल पाते होंगे, मगर नॉर्मली गाँव में लोग मिलते हैं एक दूसरे से। एक दिन, एक समय निर्धारित करो, वहाँ जाके खड़े हो जाओ, वहाँ पे जो आपके दो चार लोग आएँगे वहाँ से शुरुआत करो। अरे एक कप चाय तो पिला ही सकते हैं ना हम, चाय पिलाओ और बिजनेस बिजनेस मत करो। उनको पूछो, भाई तू कैसा है, तेरी तबीयत कैसी है। बहुत बार हम किसी को पैसे का आधार नहीं दे सकते, मगर दो अच्छे शब्द, दो सपोर्ट के शब्द किसी का जीवन बदल सकता है। उसमें चर्चाएँ होगी, उसमें आपको आइडियाज मिलेगी और फिर एक से दो, दो से पांच, पांच से पचास, पांच सौ, इस तरह से लोग जुड़ते जाएँगे और आपको सैटरडे सेशन जो शायद बोझ लगता है ना, वो बिल्कुल बोझ नहीं लगेगा। आज से सैटरडे सेशन को आपके गाँव के लोगों से मिलने जुलने की व्यवस्था समझो, लोगों को जानने की और बताने की व्यवस्था समझो। बट आने वाले समय में हमारे बिजनेस को, हमारे विषय को उन लोगों तक पहुँचाने का ये बहुत महत्वपूर्ण मॉडल होगा। इसलिए सैटरडे सेशन हर गाँव में इस शनिवार से लाइव होने कंपलसरी है। हर तालुका वाले को, हर एमवीपी वाले से वो फोटो लेने हैं, वो गाँव वाइज लिस्ट बनाना है और अपने अपने प्राइम BDA को देना है कि ये गाँव में इस तारीख को इतने बजे सैटरडे सेशन हुआ। लोग शुरू में कम ज्यादा हो सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। डॉक्टर शाम सर ने जब पहली बार वेबिनार लिया था ना, तब सिर्फ एक व्यक्ति था, वो थे doctor Lavesh Jadhav sir, seminar sorry सालों पहले। आज तो अगर मुझे सर बोले ना तो वानखेड़े स्टेडियम जो मुंबई में वो भी छोटा पड़ेगा, पैंतीस लाख का परिवार है, हम पूरा वानखेड़े भर सकता हूँ। तो इस तरह से शुरुआत होगी। तो ये आपको करना है। Saturday session is the crush and it is compulsory. और इसको बोझ मत समझो, इसको आप जस्ट ब्रेन से सोचो, इट्स वेरी इजी। बस आपको डिसाइड करना है एक दिन, एक समय, आप जाके वहाँ पे खड़े रहो और आपके चर्चा की शुरुआत करो। आपको सक्सेस इस तरह से मिलेगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा और लोग आपसे जुड़ जाएँगे। मित्रों, MVP success directly depends on effective Saturday session. अगर एमवीपी को सक्सेस पाना है तो उस गाँव के लोगों को उनसे जोड़ना होगा और लोग तब जुड़ेंगे जब आप लोगों से मिलते रहोगे, उनसे बात करते रहोगे। आज बिजनेस इंडस्ट्री में लोग लोगों से जुड़ने के लिए करोड़ों लाखों रुपए खर्च करते हैं क्योंकि उनको लीड्स मिले, उनको कॉन्टेक्ट मिले। मगर आपके लोग तो आपके गाँव में हैं। अगर आप उस गाँव में जन्मे और बड़े हुए हो तो आप तो सबको जानते हो। तो सैटरडे सेशन क्या है, इसमें एक जबरदस्त उदाहरण दूँगा। हमारे अंकलाव तालुका के बी आर पटेल सर है, वो हर शनिवार को एक एमवीपी उद्योजक को अपने परिवार घर पे खाना खाने बुलाते और उनके साथ मीटिंग करते। अब मैंने उनको कहा है कि आप हर शनिवार को सिर्फ एमवीपी को मत बनाओ, एक जगह और समय निर्धारित करो, हर गाँव में जाओ, आप एमपीओ वाले हर गाँव में जाया करो और एमवीपी वाला अपने अपने गाँव में रुकेगा। इस हफ्ते तीन चार गाँव, अगले हफ्ते तीन चार गाँव, और उस एमवीपी वाले को वहाँ पे रुकना है। अगर आप इफेक्टिव सैटरडे सेशन करोगे ना, सक्सेस इज गारंटेड. इतना आप कर लोगे कि आपकी सात पीढ़ी को कुछ नहीं करना पड़ेगा और आपके गाँव की पूरी शक्ल बदल दोगे आप। मित्रों, Give equal and genuine importance to social objective. मैंने आपको आगे पैसे का गणित बताया। सिर्फ बायोमास में एक एमवीपी उद्योजक पांच लाख से पचास लाख सालाना कमा सकता है, ओनली फ्रॉम बायोमास। अभी तो मैंने और कुछ बोला ही नहीं, मगर सिर्फ ये हमारा काम नहीं है ना। पैसे तो बाय प्रोडक्ट है यार, हमको करना है पानी के लिए, ग्राम पंचायत को स्वच्छ करने के लिए, water management, sanitation, trafficking, maximum plantation, पेड़ पेड़ लगाओ धरती बचाओ, एमसीएल मिशन चल रहा है, एमसीएल का जल ही जीवन है मिशन चल रहा है। इसको बढ़ाएंगे ना आगे, अगले साल और इसको बड़े लेवल पे लेके जाएंगे। एडल्ट एजुकेशन, हमारे देश में बुजुर्ग, क्योंकि पुरानी व्यवस्था में इतना शिक्षण महत्वपूर्ण नहीं था, तो बुजुर्गों को पढ़ाना, ये भी तो आप युवा कर सकते हो, कम से कम बेसिक उनको लिखना पढ़ना और साइन करना आए, ये तो हम जिम्मेदारी ले सकते हैं। ये सब काम हमको करना है। Prospect for good MVP entrepreneur, MVP अब किसी को भी नहीं मिलने वाला, एमवीपी चुन चुन के लिया जाएगा और वो चुनाव पहले एमसीएल करेगी, फिर एमपीओ हमारे करेंगे। और ये हर MVP will be a startup. Biofuel के सिवा बहुत सारे स्टार्टअप हमारे भविष्य में आने वाले हैं। ये कौन करेगा? ये एमवीपी वाले करेंगे, ये चैनल पार्टनर्स करेंगे, ये हमारे वो लोग करेंगे जो इस विजन मिशन से दिल से जुड़े हैं। Every MVP will be a different startup, और वो भी आगे जाके क्या बनेगा ना, वो जब बताऊंगा तो आप हिल जाओगे, आप सोच नहीं सकते उतना शाम सर ने सोच के रखा है। As a director various institute of MCL, अगर आप अच्छा काम कर रहे हो, आप एमपीओ के ओनर नहीं हो, एमबीएस के ओनर नहीं हो, मगर आप एक एमवीपी वाले हो, शायद आप एक चैनल पार्टनर हो, शायद हमारे शुभेच्छुक हो, मगर आप अच्छा काम कर रहे हो ना, तो एमसीएल के वेरियस इंस्टीट्यूशन में डायरेक्टर लेवल तक आप जा सकते हो। ये आपको ध्यान रखना है। Main promoter in new venture of MCL, MCL के जो अलग अलग उद्योग शुरू होंगे, फ्यूल और फूड को छोड़ के बहुत कुछ करने जा रहे हैं, सुई से लेके सोना तक जो भी पर्यावरण के अनुरूप होगा वो सारा काम एमसीएल करेगा। एमसीएल पर्यावरण के विरुद्ध कभी भी कुछ नहीं करेगा, तो ये हमेशा ध्यान रखिए। और इन सब सेक्टर में आप ही लोग प्रमोटर हो गए, you are going to be the promoter. District level आप मैनेजर से आप हमारे डायरेक्टर पे जा सकते हो, जोन, स्टेट, नेशनल लेवल। आज नेशनल लेवल कौन है? तो वो बारह प्राइम BDA है जिन्होंने शुरुआत की, जिन्होंने संघर्ष किया शाम सर, लवेश सर, प्राची मैम के नेतृत्व में, आज वो नेशनल लेवल पे है। उस तरह से आज भी अगर आप जुड़े हो ना, आप हमारे लेवल पे आ सकते हो। यहाँ पे डॉक्टर शाम सर के विषय में अगर मैं बात कहूं, performance is the only criteria. यहाँ पे वसीले नहीं चलते, मेरा भाई है, मेरा चाचा है, मेरा भतीजा है, no, performance is the only criteria in MCL. Vice president of MCL.
आप एमसीएल के वाइस प्रेसिडेंट बन सकते हो, सीईओ ऑफ द कंपनीज बन सकते हो। ये पोटेंशियल है, क्योंकि डॉक्टर साम सर हमेशा एक ही बात कहते हैं, ये कंपनी मेरी नहीं है, ये कंपनी आपकी है और आपको इसे संभालना है। मगर यहाँ तक पहुँचने की मंजिल आसान नहीं है, इसके लिए आपकी बहुत परीक्षाएँ होगी, बहुत परीक्षा हमारी हुई है, आपकी भी होगी और होती रहेगी। जब व्यक्ति इन सारी परीक्षाओं को पास करके मेहनत से, दिल से, विश्वास से जुड़ा रहेगा ना, तब वो यहाँ तक पहुँच सकता है। मित्रों, MVP can make any of your dream come true. कोई भी सपना आपका हो वो एमवीपी पूरा कर सकता है, क्योंकि हमारे आदर्श डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर कहते हैं, ये सपना नहीं होता जो हम बंद आँखों से देखते हैं, सपना वो आता है जो हमें सोने नहीं देता या सोते समय देखते वो सपना नहीं होता है। तो आपको वो सपने जो जो आप सोचते हो ना, प्रैक्टिकली ये होना चाहिए, मेरे पास गाड़ी होनी चाहिए, घर होना चाहिए, पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए, मेरे गाँव में होना चाहिए, ये सब, ये सारे सपने एक एमवीपी से पूरे हो सकते हैं। MCL CSR fund benefit to the villages, हर गाँव में लाइब्रेरी बनाना। अभी अभी कॉमनवेल्थ गेम हुए, हमारे युवाओं ने इतने मेडल जीते। अरे यार, हमारे पास तो टैलेंट भर भर के है, मगर उनको व्यवस्थाएँ नहीं है। एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने को 10 करोड़ लगते हैं, सरकारें जब बनाएगी तब बनाएगी। हमारी फैक्ट्री के 20% सीएसआर फंड से हम इसको बनाएँगे, हर गाँव में लाइब्रेरी बनाएँगे, पानी का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, पर्यावरण का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। Whatever is the need of the village that we will do and we are doing it. हमने शुरू कर दिया है। This is the crux. CSR fund is the unique point जो दुनिया में कोई कंपनी 20% नहीं करती। सिर्फ नेपियर ग्रास का जो होगा ना, पांच दस हेक्टर का, तभी ही हर एमवीपी को यानी हर गाँव को 1 लाख रुपया सीएसआर फंड जाएगा, और वो 10 हेक्टर से 100 हेक्टर पे जाएगा तो वो 10 लाख रुपया सालाना तो सिर्फ नेपियर ग्रास का सीएसआर फंड जाएगा। आप इन फंड से गाँव के विकास के काम कर सकते हो। अरे एक किसान के बेटे को पढ़ने के लिए अगर हमने स्कॉलरशिप दे दी ना, और वो बेटा भी जाके भारत का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर सकता है। ये हमारे बच्चों में क्षमता है। ये सारा काम सीएसआर फंड से एमसीएल करेंगी। डॉक्टर साम सर कहते हैं 20%, मगर हमको जब मिलता है ना तब कहते हैं रावल सर 20% नहीं, जो बचेगा ना सब दे देंगे, हमको नहीं चाहिए, क्योंकि उनका मिशन विजन ही अलग है। Let's make India the biggest economy in the world again. Bharat को दुनिया का सबसे बड़ा इकोनॉमी अर्थव्यवस्था बनाते हैं। मित्रों, कुछ प्रश्नों जो आपके मन में आते हैं वो प्रश्न मुझे पता है और इसलिए मैं उन प्रश्नों को भी बताऊँगा और उसके जवाब भी बताऊँगा। सबसे पहले एमवीपी बुकिंग करने का क्राइटेरिया है 1.5 लाख रुपया ज्वाइंट वेंचर फी, इसमें आप उसके शेयर्स मिलते हैं। दूसरा, पहले आपको शेयर्स विषय में समझा देता हूँ। मित्रों, एमसीएल आज 100 करोड़ ऑथोराइज शेयर कैपिटल की कंपनी है और क्योंकि अभी हम स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है, उसके लिए हमको तीन से पांच साल लगेंगे, मगर उसके शेयर्स, प्रमोटर कोटा शेयर अभी प्रमोटर के पास होते हैं और chief promoter of MCL is Meera Mata. Meera madam is the chief promoter of MCL. तो आज 90% शेयर मीरा मैडम के पास है एमसीएल के, ठीक है। तो ये जब आप डेढ़ लाख रुपए देते हो तो कंपनी ये चाहती है कि जब हमारे ढाई सौ, तीन सौ एमसीएल बायोफ्यूल स्टेट रनिंग हो गए, अब बायोकोल के 400-500 प्रोडक्ट प्रोजेक्ट रनिंग हो गए, तब हम आईपीओ में आएंगे। और तब डॉक्टर साम सर का मानना है मिनिमम एक हजार रुपया will be the share value. मेरा मानना है, क्योंकि मैं स्टॉक मार्केट को अच्छे से जानता और समझता हूं, तो मेरा यह मानना है तीन हजार रुपया will be the value. तो ये बेनिफिट हमारे किसानों को मिले, इसलिए हम आपको promoter quota share additional benefit of your joint venture fee of MVP दे रहे हैं। और इसीलिए आप आपके पर्सनल सेविंग अकाउंट से, क्योंकि करंट अकाउंट से या कंपनी अकाउंट से पैसे लेके हम शेयर नहीं दे सकते, इसलिए पर्सनल सेविंग अकाउंट से आप ये पैसे मीरा मैडम के सेविंग अकाउंट में देते हो और उनके पास से एमसीएल के प्रमोटर कोटा शेयर आपके डीमेट अकाउंट में आते हैं हंड्रेड परसेंट लीगल प्रोसीजर से, हजारों लोगों को दिए और दो तीन हजार लोग क्यू में हैं और इसलिए कभी इसको समय लगता है। तो समय लगता है तो कभी धैर्य मत खो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है उसमें, बट उसमें बहुत सारी डिटेल डालनी पड़ती है, ट्रांजेक्शन डालने पड़ते हैं, उसकी सीएमआर रिपोर्ट देने पड़ते हैं और एक दिन में 10, 15, 20, 25 लोगों का ही ट्रांसफर हो पाता है। So that it takes time, तो not to worry for that. आपके सबके शेयर आपको मिले हैं और मिल रहे हैं और आगे भी मिलते रहेंगे जब तक कंपनी इसको बंद नहीं करेगी, मगर इसको बंद करना पड़ेगा और ये कभी भी हो सकता है। तो आज जो आपको बेनिफिट मिल रहा है, you are actually lucky. मैं नकारात्मक बात करता हूँ, नॉर्मली नहीं करता, बट आज मैं करूंगा कि अगर सर ने हजार बोला है नहीं हुआ, मैं तीन हजार बोल रहा हूं नहीं हुआ, अरे तीन सौ रुपया भी हुआ ना तो भी टेन टाइम्स बेनिफिट आपको मिलेगा आपके इन्वेस्टमेंट का, without doing anything. It's a golden opportunity और ये आपको फायदा एमसीएल दे रही है और इसलिए आप जो डेढ़ लाख रुपए दे रहे हो उसमें आपको एमसीएल के प्रमोटर कोटा शेयर मिल रहे हैं। दूसरा, लोग बोलते हैं मैंने आज पैसे दिए, कल से मुझे क्या मिलेगा, तो यहाँ पे कोई जादू नहीं हो रहा है मित्रों। It's a process of six month to two year. और ये जो वेटिंग पीरियड है, वेटिंग पीरियड का आपको क्या एडिशनल बेनिफिट मिले, वो बेनिफिट है एमसीएल प्रमोटर कोटा शेयर। अब आपको शेयर्स ये विषय क्लियर हो गया होगा। बहुत लोगों के मन में सवाल आता है कि surety and benefit of our joint venture fee, surety क्या है, बेनिफिट क्या है? तो बेनिफिट मैंने बता दिया, प्रमोटर कोटा शेयर है। श्योरिटी क्या है मित्रों, बिजनेस, ये इंग्लिश शब्द की शुरुआत होती है बी से, और ब्रेवरी इस इंग्लिश अंग्रेजी शब्द की शुरुआत भी बी से ही होती है। बिजनेस स्टैंड फॉर ब्रेवरी। जिनको डर लगता है ना, उनको बिजनेस से दूर रहना चाहिए। मगर doctor Sham sir, Lavesh sir, Prachi ma'am, ये वो लोग हैं ना जो किसानों की चिंता करती है। और इसलिए आपका जो एमवीपी का डॉक्यूमेंट साइन होता है, चाहे वो एनडीए हो, चाहे एमओयू हो, चाहे एग्रीमेंट हो, आपको जो एमवीपी किट मिलता है, ये सब आपके एमपीओ के थ्रू नहीं होता, डायरेक्टली विद एमसीएल होता है। Doctor Sham sir take this responsibility. इतने लेवल का व्यक्ति अगर हमको बोलता है कि मैं खड़ा हुआ आपके पीछे, डोंट वरी, तो हमको चिंता करने का कोई कारण ही नहीं है। सिर्फ शेयर ही आपको इतना देंगे ना कि जो आप सोच नहीं सकोगे। दूसरा है, is there any changes in old and new booking policy MVP? मित्रों, पुराने समय में एक मॉडल था जिस मॉडल में आपको 25 लाख की लोन लेनी थी, उसका 2.5 लाख मार्जिन मनी भरना था, उसमें जमीन लेनी थी, जमीन पे मॉर्गेज होना था और ईएमआई भरना था। हमारे पास किसान आए और किसानों ने कहा सर ये तो बहुत रिस्क है, पंगा है, हम फंस जाएंगे कभी तो क्या होगा सर, ये सब बोझ हम पे मत डालो। तब डॉक्टर शाम सर ने, क्योंकि वो तो किसानों का ही सोचते हैं ना, उन्होंने पूरी व्यवस्था बदल दी और सर ने कहा आप लोगों को एक रुपया भी लोन नहीं लेना है, वट एवर नीड, वो एक रुपया हो चाहे एक करोड़ हो, जो जहां पे जरूरत होगी वो एमसीएल आपको सपोर्ट करेगी। और इसलिए पुराना कॉन्सेप्ट में कोई चेंज नहीं है, इंप्रूवमेंट्स है। ठीक है, आपकी इनकम पहले से ज्यादा बढ़ गई है, तब तो बायोकोल आपको पता ही नहीं था, तो अब बायोकोल में इतना कमाने वाले हो तो there is no concern, there is no worry. दूसरा, आज की एमवीपी की व्यवस्था क्या है ये भी समझ लो। आज आपको डेमो फार्म के लिए जमीन चाहिए, मगर वो आपकी खुद की ऐसी जरूरी नहीं है। अगर उस गांव के आप रेसिडेंट हो, आपके पास अपना घर है, वो भी आपका इनिशियल सेंटर हो सकता है। जब आप पैसा कमाना शुरू कर दोगे तब आपको जो चाहिए वो सारी व्यवस्था आप कर ही दोगे, ये हमको भी पता है और आपको भी पता है। तो एमवीपी क्राइटेरिया आज क्या है, डेढ़ लाख रुपया joint venture fee with approval from MCL. आज के बाद, कल प-, दो दिन पहले तक हमारे पास अथॉरिटी थी, अब वो खत्म हो गई है, अब एमसीएल के पास अथॉरिटी है, वो हमको बोलेंगे तभी हम आपका एमवीपी बुक कर पाएंगे। और आपका घर आप उस गांव के लोकल होने चाहिए और उस गांव में बाकी की सारी व्यवस्था आप आराम से कर सकते हो। So not to worry, MVP is very simple now with extreme high income potential. तो कोई बदलाव नहीं है। अगर किसी चीज को इंप्रूव करना है, आपके हित में सोचना है, तो ये तो एमसीएल को करना ही पड़ेगा ना। हमेशा एक बात ध्यान में रखो, एमसीएल अगर कुछ बदलता है ना तो वो आपके भले के लिए बदलता है। मगर होता ऐसा है कि या तो आपको मैसेज प्रॉपर नहीं जाता, या फिर आपको लगता है अरे ऐसा कैसे हो गया, मगर ऐसा नहीं होता। MCL always think for you, और जो होता है वो चीजों को आसान करने के लिए और उसमें आपकी इनकम को बढ़ाने के लिए यही होता है। तो always be secure and safe about that. Next question है, from MB, from when MVP start earning and how much. अभी आपको एक मजे का जवाब देता हूं इसका। एमवीपी जिस दिन डेढ़ लाख देता है ना, उसी दिन से उसकी कमाई शुरू हो जाती है, क्योंकि जिस दिन वो शेयर मार्केट में आएंगे तब जो वैल्यू होगी ना वो आपकी कमाई है।
समझे आप मेरी बात? आज ऐसे हज़ारों कंपनियाँ हैं, एक वेस्ले ग्रुप था, ऐसी बहुत कंपनी है जो एमसीएल का स्टेक 2019 में 71 रुपीज से लेना चाहते थे। हम तो आज तीस रुपए में आपको दे रहे हैं, एक रुपया फेस वैल्यू का शेयर आपको थर्टी रुपीज में आता है और ये आपके डीमेट अकाउंट में आता है। भले आपको दो चार साल इसको रखना पड़ेगा, मगर ये लेने के लिए आज लोग लाइन लगा के खड़े हैं। मैं आपको चैलेंज देता हूँ, आप में से कोई भी व्यक्ति परीक्षा कर ले एमसीएल की कि आप में से कोई एमबीपी बुक नहीं करना चाहते हो, एमपीओ बुक करना नहीं चाहते हो और आपको कोई शेयर मिल रहे है क्या? एमसीएल शेयर बेचने वाली कंपनी नहीं है। शेयर बेचने होते हैं ना तो मैं एक ही दिन में खत्म कर देता। सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार, डेढ़ हजार करोड़ के शेयर लेने वाले लोग पड़े। तो ये नहीं है। अभी झुंझुनवाला जी जो एक एक्सपायर हो गए, बहुत बड़े इन्वेस्टर थे, बयालीस हजार करोड़ का उनका पोर्टफोलियो है। अगर उनके पास ही चला जाता ना तो दो पांच सौ करोड़ तो इन्वेस्ट कर देते। वो लोग ऐसी कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं। तो रिमेंबर थिंग, आज you are the great people और आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो आपकी कमाई टेक्निकली पहले दिन से ही होती है, मगर अब हमने क्या किया है, बायोकोल लाया है। अगर फैक्ट्री को डेढ़ दो साल लगते तो बायोकोल को छह आठ महीने लगेंगे अगर आप ठीक से काम करोगे तो। उसका क्राइटेरिया है हंड्रेड परसेंट एमबीपी बुक और पंद्रह हजार मेंबर फ्रॉम द तालुका. क्योंकि परीक्षा भी बिगड़ तो कुछ होता नहीं। बहुत बार लोग बोलते हैं सर हंड्रेड परसेंट एमबीपी क्यों, कम क्यों नहीं? मित्रों, आईएएस अगर किसी को बनना है तो उसकी एक परीक्षा होती है। वो परीक्षा डिसाइड करने के ऊपर, डिजाइन करने के ऊपर कुछ प्लानिंग होता है, कुछ स्ट्रेटेजी होती है। तो क्या आप ऐसा कह सकते हो कि मुझे आईएएस बनना है मगर मैं ये परीक्षा नहीं दूंगा, मैं वो परीक्षा दूंगा? ऐसा होता है क्या? डॉक्टर बनने के लिए एक अलग परीक्षा होती है, इंजीनियर के लिए एक अलग परीक्षा होती है। ये आपकी परीक्षा है तालुका वालों की और एमबीपी की। एमबीपी की लोगों को जोड़ना और तालुका वालों की हंड्रेड परसेंट एमबीपी बुक करना। जो पास होगा उसका काम होगा। आप में से बहुत लोग मुझे ऐसा भी कहते हैं बहुत बार कि सर अगर आपने फैक्ट्री का काम चालू कर दिया तो हमारा हंड्रेड परसेंट एमबीपी बुक हो जाएगा। मित्रों, आपके आजू बाजू में पचास कंपनियों का काम चालू है, अब वो स्पीड पकड़ेगा और बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा। उसके अलावा बायोकोल की जिन लोगों ने हंड्रेड परसेंट एमबीपी के कल उसकी मीटिंग हुई, अगले तीन महीने में हमारा टारगेट है कि अगर वो प्रॉपरली काम करते हैं, अभी ये पूरा एंटायरली डिपेंड हमारे उस तालुका के उद्योजक पे है। एमसीएल ने तो बोल दिया, मगर उसको भी तो काम करना है ना तेजी से। तो तीन महीने में ये बायोकोल की फैक्ट्री प्रोडक्शन में आ जाएगी। सिर्फ ये नहीं आएगी, जो जो क्वालिफाई हो गए उनकी आएगी। और आप अगर यही दिखा दोगे ना किसानों को तो भी आपके हंड्रेड परसेंट एमबीपी बुक हो जाएंगे। मगर जैसे मैंने पहले भी बताया, performance is the only criteria. परीक्षा के बिगर कोई फल मिलने वाला नहीं है। तो डू योर बेस्ट और उसमें जो आपको सपोर्ट चाहिए वो आप प्राइम BDA, सीनियर BDA, आपके BDA और आपकी पूरी टीम का लो। अब बात करते हैं what is the surety of income for MVP.
इनकम फॉर एमवीपी नेटवर्क है। आज भारत में बत्तीस लाख किसानों का हमारा नेटवर्क है। अठारह राज्यों में हम है। पाँच हज़ार एमवीपी पेड है और बाकी दस हज़ार लाइन में है। ठीक है? इसके अलावा साढ़े सात सौ तहसीलों में हम है। कम से कम तीन सौ जिलों में हम है। इतना बड़ा नेटवर्क जिसके पास हो ना, कमाई की तो बात ही छोड़ दो। भूल जाओ कि कमाई क्या होगी। अगर हमको सिर्फ़ कमाई के लिए काम करना होता ना तो आज हम 25-50 प्रोडक्ट बेच रहे होते और आप सब कमा रहे होते but that is not the strategy doctor Shyam Gholap sir को पता है बायोफ्यूल इंडस्ट्री में कैसे काम करना है क्या क्या करना है, कब कब करना है एंड ही is ready और इसीलिए उनकी स्ट्रेटेजी पे विश्वास करके हम काम कर रहे हैं, आपको करना है। जिसको विश्वास नहीं है, वो एमसीएल से दूर रहे। मेरी उनसे हाथ जोड़ के विनती है। एमसीएल विजनरी लोगों का काम है। एमसीएल विश्वास करने वाला लोगों का काम है। जिनको डर लगता है, भय लगता है, उन लोगों को एमसीएल से दूर रहना चाहिए। और your income is our responsibility it is MCL responsibility वो हम करा के रहेंगे। Duties and responsibility of MVP जो काम एमसीएल आपको कहती है ना, वो विश्वास से करो। गाँव का डीपीआर बनाना है, बनाओ। सैटरडे सेशन लेना है, लो। सर के वेबिनार में लोगों को लाना है, लाओ। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक से करो। एमसीएल अपना काम एकदम ठीक कर रहा है। कुछ लोगों को वो समझ रहा है, कुछ लोगों को आने वाले समय में समझेगा। But let me tell you पौने पाँच साल हो गए मुझे एमसीएल के साथ। दिन भर दिन मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ते जाता है, कम नहीं होता, क्योंकि मुझे पता है कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो हकदार होगा। किसान का बेटा राजा बनेगा और ये काम एमसीएल कर रही है। I am MCL warrior मैं एमसीएल वॉरियर हूँ और आप अगर योद्धा बन सकते हो तो मैं karthik rawal as a MCL national prime BDA आप सबका इस क्रांति से जुड़ने के लिए, इस मिशन से जुड़ने के लिए, आपके गांवों को सुजलाम सुफलाम करने के लिए, देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए और भारत को फिर से विश्व गुरु बनाने के इस मिशन में स्वागत करता हूँ और मेरे आज के विषय को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।